ॲपवर चालू आहे. ते कुठं भेटलं का लहान वाला? कुठं आहे? ठीक आहे. ऐकून घे. सेटिंगमध्ये इथं हॉटकीज असतात, याच्यावर सेटिंग असते त्याची. ठीक आहे. चहा आणली का? चहा चहा.
हेलो, यस बेटा बताइए, आवाज क्लियर आ रही है? एक बार लो। हाँ, रिकॉर्डिंग चालू है। Well, so good morning to all of you. क्या हो गया भाई, क्या बात है? हाँ ओके, एक लंबी सांस लो और कहो जोर से, पूरे दिल से, जो भी हुआ अच्छा हुआ, जो भी होगा बहुत अच्छा होगा, आए हम कुछ अच्छा कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, इस पॉजिटिव एनर्जी के साथ आज का सेशन की शुरुआत करते हैं। आर यू रेडी? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। थोड़ा आज इसलिए लेट हो गया, मैं आपको भी कहना चाहूँगा कि रास्ते में एक शिवाजी नगर में एक्सीडेंट हुआ बाइक का, और मैं आपको भी कहूँगा कि बाइक अच्छे से चलाना, सुबह सुबह कोई फास्ट बाइक नहीं चलाना। मुझे हाफ आवर वहाँ लग गया, ओके, ट्रैफिक क्लियर होने में। लेकिन चलिए आ, बस पूरा ध्यान रखो, आप यहाँ पढ़ने आए हो, मस्ती करने नहीं आए हो, ठीक है। चलिए <clears throat> यहाँ पे अभी थोड़ा हम कल का session in between technical reason की वजह से कैमरा बीच में स्टॉप हो गया था, इसलिए हमारा कल का सेशन वहां रुक गया था। लेकिन जहां हमारा सेशन कल रुका था वहां से हम फिर से आज स्टार्ट करेंगे। चलिए आ जाइए यहाँ पे, यानी ब्रेक के बाद ही रुका था, कुछ हुआ ही नहीं वो सेशन। हमने ये लिख लिया था ना, इंटरस्टेट सप्लाई कौन कौन सी सिचुएशन में कहा जाता है, यस और नो? एक मिनट, जस्ट मिनट, नहीं एक मिनट, जस्ट मिनट बेटा। ये पांच सिचुएशन पढ़ो इंटरस्टेट सप्लाई की, ये पांच सिचुएशंस पढ़ो इंटरस्टेट सप्लाई की। ये तो उभा रखो। ए श्रीधर, या फ्रेमला ऍडजस्ट कर बरं थोडं, तो पूर्ण नाही घेत। हा स्क्रीन तो पूर्ण घेत नाही आहे। हम्म? नाही ना, तो पूर्ण नाही घेत। एक मिनिट, तेवढीच साईज आहे। टॅब मधला मतलब नहीं नहीं, हाँ चलिए, तो आवाज क्लियर है सभी को? जो ऑनलाइन कनेक्टेड, आवाज क्लियर है बेटा? डन। स्क्रीन पूर्ण नहीं है, ठीक है, जाओ बघूया। हाँ, हम वैट कॉन्सेप्ट पे थे ना, हाँ, हम इस एग्जाम्पल थे वैल्यू एडेड टैक्स, ठीक है। वैल्यू एडेड टैक्स में हमने ये देखा था कि जहाँ तक वैल्यू एडेड टैक्स इस कॉन्सेप्ट में हमने ये देखा था कि सप्लायर जैसे शैला लिमिटेड, और ये शैला लिमिटेड जो है यहाँ सप्लाई कर रहा है टू जीत लिमिटेड। तो पहले एग्जाम्पल में क्या समझने की कोशिश की हमने, फर्स्ट एग्जाम्पल में ये समझने की कोशिश की कि डबल टैक्सेशन हो रहा है, टैक्स ऑन टैक्स हो रहा है। भाई ऐसा क्यों हो रहा है टैक्स ऑन टैक्स? क्योंकि कोई सेट ऑफ वगैरह नहीं दिया जा रहा है। भाई ये मोबाइल समझ लो या ये ओके गुड्स है, और ये गुड्स जो है आप खरीद रहे हो और यही गुड्स आगे बेच रहे हो, गुड्स तो सेम है, ओके गुड्स तो सेम है, लेकिन जब खरीदा तो टैक्स लगा, सिर्फ हैंड शिफ्ट हुए और एक बंदे ने दूसरे को बेचा तो फिर से क्या लगा, टैक्स लगा। तो ये केस में डबल टैक्सेशन हो रहा था, क्रेडिट नहीं मिल रहे थे। अब देखो एक एग्जांपल लेते हैं ट्रांजैक्शन विथ वैट। यहाँ प्राइस कितनी हुई, यहाँ बताओ प्राइस कितनी हुई, one lakh sixty, one lakh sixty five thousand, ठीक है, वन लाख सिक्सटी फाइव थाउजेंड हुई। और यहाँ पे प्राइस कितनी हुई, वन लाख सेवेंटी सिक्स थाउजेंड। अरे समझा ही नहीं समझा, ओके वन लाख सेवेंटी सिक्स थाउजेंड यहाँ पे प्राइस हुई। तो दोनों में प्राइस डिफरेंस आ रहा है, okay transaction with VAT and transaction without VAT. तो यहाँ पे जगह होगी नीचे 176 के नीचे, okay the price difference, the price difference between Jeet Limited and customer after considering, after considering transaction, transaction with VAT, with VAT is rupees, is rupees कितना? 11,000, इज रुपीज 11,000। मुझे बताओ ये प्राइस डिफरेंस क्यों आ रहा है? हाँ, कैस्केडिंग इफेक्ट की वजह से, कैस्केडिंग इफेक्ट की वजह से। क्यों? थोड़ा एक मिनट सोचो, क्योंकि मुझे थोड़ा साउंड बढ़ा लेता हूँ, ऑडियो नहीं आ रहा है ऑनलाइन। हेलो, एकशे पन्नास करते ना माइक। हाँ, एक आपको 11,000 का जो डिफरेंस आ रहा है, अगर हम बात करें तो ये यहाँ पे 11,000 का जो डिफरेंस आ रहा है वो क्या रीजन हो सकता है? तो पहला रीजन अगर हम बात करें तो ये, यहाँ पे ये बताओ, ये 1,60,000 में क्या ये 1 लाख भी इंक्लूडेड था? उस पे वापस 10% टैक्स लगा तो 10,000 उसका, अरे ये सर, ये और नो। और ये 10,000 जो टैक्स था ये भी 160 में इंक्लूडेड था, उसका भी 10% लगा, यानी कितना? एल 1000, यानी तो ये यहाँ पे 11,000 कैसे आया? 1 लाख का 10% मतलब 10,000, कुछ समझ में आया क्या? प्लस 1,000, ऐसा ये 11,000 आया। मतलब क्या हो रहा था कि एक सिंगल वैल्यू, सुनना ध्यान से, एक सिंगल वैल्यू दो बार तो टैक्स हो ही रही थी। अरे भाई प्रोडक्ट वही है, प्रोडक्ट बन चुका है, उसकी कॉस्ट लग चुकी है, बस वो शिफ्ट कर रहा है। अरे हाँ यार, वो हैंड शिफ्ट कर रहा है, यानी उसी प्रोडक्ट पे, ध्यान से सुनना, उसी प्रोडक्ट पे गवर्नमेंट ने 1 लाख पे टैक्स ले लिया ना, अब वही प्रोडक्ट जब आगे बेचा जा रहा है तो वापस वो 1 लाख पे टैक्स क्यों? क्योंकि प्रोडक्ट तो सेम है ना भाई। समझ में आया क्या? अब हमने वापस थोड़ी उसके ऊपर इतनी कॉस्ट लगाई, हाँ हमने थोड़ा वैल्यू एडिशन किया, पर बेस वापस 1 लाख थोड़ी लगाया, सिर्फ हैंड शिफ्ट हुए। तो जस्ट हैंड शिफ्ट होने से आप जो है यहाँ पे दोबारा उस 1 लाख पे टैक्स लोगे, ये कंप्लीटली अनड्यू हार्डशिप है।
और वो तो ठीक है, वन वैल्यू पे ट्वाइस द टैक्स लिया ही जा रहा है, साथ साथ में जहाँ तक देखा जाए उसके टैक्स पे भी टैक्स लिया जा रहा है। ये तो फिर लूट का काम है। और कोई भी कंट्री अगर अपने टैक्स रेवेन्यू के लिए इतना लूट रही है तो वो फिर अपने कंट्री का ग्रोथ नहीं कर रही है। तुम लोगों के हाथ में पैसा ही नहीं छोड़ रहे हो, पैसा आया उनके हाथ में कि आप इतना टैक्स ऑन टैक्स लगा रहे हो कि लूट ले रहे हो। अगर लोगों के हाथ में पैसा नहीं बचेगा वो कहाँ से सोचेगा कि कहीं इन्वेस्ट करे, कहीं अपना डेवलपमेंट करे, कोई स्टेट की ग्रोथ करे, वो सोचेगा ही नहीं। इससे इकोनॉमी जबरदस्त हैम्पर्ड तो होगी होगी, साथ साथ में तुम्हारे कंट्री का डेवलपमेंट इम्पॉसिबल है। अगर कोई कंट्री इतना अपने टैक्स रेवेन्यू के लिए डिपेंडेंट है कैस्केडिंग इफेक्ट पे। और ये तो भाई साहब दो ही सेल हुई। हम पहला वाला एग्जाम्पल ले, ओके, जो पेज नंबर टू या थ्री पे लिया था, आ जाओ वो एग्जाम्पल पे, आपको याद होगा तो पेज नंबर टू और थ्री पे वो एग्जाम्पल मैंने लिया था। ये वाला एग्जाम्पल याद आ रहा है क्या आपको? हाँ, यस और नो? चलो एक रफ में होमवर्क लो, ठीक है, रफ में होमवर्क लो। ये हमने ट्रांजेक्शन लिखा था विदाउट वैट, यस ना, इसको विथ वैट लेते हैं, इस रफ में ले लो, विथ क्या, वैट, ओके, विथ वैट लेते हैं। तो एक फ्लो बनाओ, ऐसा फ्लो बनाओ रफ में, मैन्युफैक्चरर टू कौन, डिस्ट्रीब्यूटर, डिस्ट्रीब्यूटर से होलसेलर, होलसेलर से रिटेलर था ना, और रिटेलर से अल्टीमेट कंज्यूमर, होलसेलर, होलसेलर से रिटेलर और रिटेलर से अल्टीमेट कंज्यूमर। चलो वैल्यू एडिशन फिक्स रखना, ये ट्रांजेक्शन तो बनाओ। मैन्युफैक्चर वैल्यू की पहले स्टार्ट वैल्यू कितनी है, स्टार्ट वैल्यू कितनी है, वन लाख। ओके, तो चलो वैल्यू लिखो, start value one lakh, start value one lakh. उसके ऊपर अब हम वैट लेंगे, अब सेल्स टैक्स नहीं लेंगे, हम क्या लेंगे, वैट। ओके, तो यानी कितना आया, at the rate, rate same रखो, सेम रखो, एट द रेट क्या, टेन परसेंट। लो लो लो, मेरे साथ प्रैक्टिस करो, जो ऑनलाइन स्टूडेंट कनेक्टेड है मेरे साथ प्रैक्टिस करो। कितना हुआ? अगर किसी को समझ भी गया होगा ना तो मैं इसको तीन बार पढ़ाने वाला हूं, मुझे मेरे पे छोड़ दो, आपको किस तरह से समझाना है, यस और नो। हाँ, और यहाँ पे कितना, टेन थाउजेंड, कितना हुआ, हम्म, अब मुझे बताओ, डिस्ट्रीब्यूटर को क्रेडिट मिलेगा, जर्नल एंट्री प्रैक्टिस करो मेरे साथ, क्रेडिट करो, जर्नल एंट्री बोलो क्या होगी? परचेस की, purchase account debit 1 lakh, VAT credit receivable, VAT credit receivable 10,000 to supplier 1,10,000, done. Manufacture government को पे कर देगा, कितना पे कर देगा? टैक्स पे कर देगा और वो पे कर देगा 10,000, डन, ओके। उसके बाद में ये बर्डन शिफ्ट हो गया डिस्ट्रीब्यूटर को। अब यहां एक चीज और समझ लो, जब तक चेन चालू है बिजनेस की, बी टू बी, कुछ याद आया क्या? बी टू बी की चेन चालू है, जब तक वो लास्ट बी टू सी में नहीं आता है और अल्टीमेट कंज्यूमर नहीं आता है, तब तक बर्डन आगे पास ऑन होते रहे। समझ में आया क्या? आगे पास ऑन होता रहेगा। अगर आप कहोगे कि सर इसने टैक्स दिया है तो इसने बेयर करना चाहिएगा, नहीं, ये बिजनेस टैक्स है। जब तक बिजनेस चालू है कोई टैक्स बेयर नहीं करेगा, बर्डन पास ऑन होते रहे। And entire burden is on ultimate consumer. समझ में आया? तो अब ऐसे केस में अब आप फंड फ्लो कैश फ्लो कभी नाम सुना? हम्म, fund flow cash flow, cash flow सुना है, ठीक है। मुझे बताओ, डिस्ट्रीब्यूटर ने गुड्स खरीदा। अब मैं आपकी अंडरस्टैंडिंग लेवल बहुत ही एक बड़ी स्टेप ले रहा हूं, पता नहीं आपको कितना समझ पाएगा, लेकिन कोशिश कर रहा हूं और एक बड़ी जंप ले रहा हूं। अगर ये लेवल आ गया तो फिर आज ही मैं पोर्टल बताऊंगा आपको। समझ में आया क्या? तो यहाँ पे अब मेरे साथ सबको जंप लेना है और हो सकता है। यहां मुझे बताओ, डिस्ट्रीब्यूटर जो है, डिस्ट्रीब्यूटर ने जो टैक्स परचेस करते वक्त, परचेस करते वक्त ठीक है उसको क्रेडिट मिलेगा, किसको? डिस्ट्रीब्यूटर, पर उसके कैश फ्लो तो हुआ ना टैक्स का, कैसे आउटफ्लो हुआ कैश उसका? 1 लाख उसने वैल्यू का दिया, ठीक है क्रेडिट मिलेगा, वो खुश है, जाने देने यार टैक्स गया तो गया, पर मैं क्रेडिट तो ले पाऊंगा ना, ओके क्रेडिट तो ले पाऊंगा ना, समझ में आया क्या? पर अभी कैश आउटफ्लो हुआ उसका कितना हुआ? 10,000। अच्छा ये 10,000 गवर्नमेंट को कैसे पहुंचा? ये ऐसा पहुंचा, समझ में आया क्या? ओके भाई साहब, कौन से समझना है, कोई ब्रेक डांस नहीं है। हाँ, तो जहां तक देखा जाए तो ये गवर्नमेंट को कैसे पहुंचा? डायरेक्टली या इनडायरेक्टली गवर्नमेंट को आ गया पैसा। Is it clear? अब इसकी वैल्यू एडिशन सेम रखो, वैल्यू एडिशन कितना? 20,000 ना। अब वैल्यू एडिशन अगर हम सेम रखें और वो कितना रखे? 20,000, तो what is the purchase cost?
One lakh is the purchase cost and what is value addition? Twenty thousand. तो ये आगे, आगे कितने में बेचेगा? वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो फिर से वैल्यू ले लेते हैं इसकी, वैल्यू सेल्स वैल्यू, हाँ वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। फिर से वैट लगेगा एट द रेट क्या, ten percent, at the rate ten percent assume कर रहा हूं मैं। ओके, ट्वेल्व थाउजेंड, ट्वेल्व थाउजेंड। अब देखो आपके पास दो रास्ते हैं टैक्स देने के। दो रास्तों में से अच्छा रास्ता क्या है आप ही डिसाइड करना। मैं यहां पे सभी स्टेट के फाइनेंस मिनिस्टर्स के हेल्प चाहूंगा कि इन दो रास्तों से मुझे एक रास्ता सेलेक्ट करने में हेल्प करे और हमारी gst की पॉलिसी डिसाइड करने में भी हेल्प करे। यस और नो? एक रास्ता ये है कि ये छोड़ो ये छोड़ो, इसने कितना वैल्यू एडिशन किया, ट्वेंटी का टेन परसेंट, ट्वेंटी का टेन परसेंट, अरे आया ना। इसने वैल्यू एडिशन किया था एक लाख, क्योंकि इसने गुड्स बनाया था, उसने दस दिया। ये समझ रहे ना आखिरी में, तू ऐसे देख रहा जैसे कुछ नहीं समझ रहा। फर्स्ट डे है क्या तेरा? नहीं ना? हाँ ऐसा, हाँ हाँ बोल, हाँ बोल, हाँ बोल, हाँ हाँ। तो अब ऐसे केस में बेटा मैंने उसको बोला तू क्यों सपोर्ट कर रहा है और तुम एकमेक की तरफ देख के क्या हंस रहे हो, गड़बड़ क्या है? हाँ तो अब यहाँ पे साइलेंट प्लीज। तो अब यहाँ पे टेन थाउजेंड पे कर दिया। एक रास्ता क्या है, ये छोड़ना यार, क्या परचेस एंड क्या सेल, सब अपना है, कौन कहां ऊपर लेके जाएगा, समझ में आएगा? सब ले, जितना वैल्यू एडिशन, जितना जिसका कर्म, हाँ उतना उसका फल। तो अब ऐसे केस में इसने ट्वेंटी थाउजेंड एडिशन किया तो ये दो टू थाउजेंड देते सीधा सीधा। एक रास्ता ये टू थाउजेंड निकालने का, दूसरा रास्ता ये कि इसका जो टैक्स है, कितना टैक्स है, ट्वेल्व थाउजेंड माइनस टेन थाउजेंड। नहीं समझा आप? इसका output tax, come on come on come on, क्या कहा मैंने? Output tax minus input tax कितना आया? वो आएगा टू थाउजेंड ही। वो ऐसा लो या ऐसा लो। अब कोई आ, सोचेगा सर कैसे मैजिक हो गया, कैसे आया? भाई एग्जाम्पल तेरे सामने है, समझ में आया? दो मेथड्स है, ये मेथड जितना ऐड किया उस पर डायरेक्ट, या फिर इनवॉइस बनाओ, इनवॉइस में टैक्स निकालो, फिर परचेस इनवॉइस लो, परचेस का टैक्स लो और आउटपुट इनवॉइस से इनपुट इनवॉइस का क्रेडिट लो।
Clear? Which method is good from practical point of view? First method या second method? I need mic. Why? भाई साहब why? Why second method? Second method में एक नाम दे देते हैं, इनवॉइस मेथड। इनवॉइस बनाओ, अरे है ना, सेकंड मेथड को नाम देते हैं क्या? Invoice method. इनवॉइस बनाओ, इनवॉइस की प्राइस पे टैक्स निकालो, परचेस इनवॉइस लो, परचेस इनवॉइस का टैक्स देखो, अरे है ना, और ये जो है परचेस इनवॉइस पे जो टैक्स लगा उसका सेट ऑफ लो अगेंस्ट क्या? सेल्स इनवॉइस। इसको इनवॉइस मेथड। और पहले वाले को देते हैं एडिशन मेथड, पहले वाले को नाम देते हैं एडिशन, जितना ऐड किया उतना अच्छा। समझ में आया? तो बताओ कौन, अब, अब थोड़ा हम टेक्निकली आगे बढ़ते हैं। एडिशन मेथड अच्छी है या इनवॉइस मेथड?
Invoice method.
क्यों invoice method?
Sir addition method में जितना वो वैल्यू ऐड कर रहा है उस पर टैक्स इवेशन का पे, मतलब कि चांसेस ज़्यादा है।
चांसेस ज्यादा है। हाँ, क्यों?
हाँ, उस पर टैक्स का इवेशन हो सकता है, वो वैल्यू कम भी दिखा सकता है बट इनवॉइस उसके रेट से बना देगा। मतलब कि वो वैल्यू जितनी ऐड कर रहा है उतना नहीं दिखाएगा ऑन रिकॉर्ड, उसके ऊपर वो टैक्स का ए, मतलब।
चलो रीजनेबली करेक्ट। दूसरा बहुत अच्छा ट्राई किया, हाँ
सर कस्टमर्स के लिए आगे चल के कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है।
वेरी गुड। भाई साहब अगर आपने पहला सबसे बड़ा रीजन बता दो, एडिशन मेथड मतलब आपने अपने ये, ये कितना एडिशन सिर्फ आपको ही पता रहता है, समझ में आया क्या? कस्टमर को नहीं पता रहता। तो एडिशन मेथड में जहाँ तक देखा जाए, ओके, ट्रांसपेरेंसी मेंटेन ही नहीं होती है। आई रिपीट द वर्ड, एक वर्ड पिक्चर में आया क्या? ट्रांसपेरेंसी। ट्रांसपेरेंसी मेंटेन ही नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? क्योंकि आप अपने हिसाब से दे रहे हो। अब मुझे बताओ, आपको जानना है, क्योंकि मैं तो बर्डन पास ऑन कर रहा हूं आपके ऊपर, आपको जानना है कि कितना टैक्स लगा, क्या प्राइस है। ओके, मैंने कहा नहीं नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं, बिल मिलेगा सिर्फ आपको वैल्यू एडिशन का। अगर ये हुआ ना तो इतनी इवेजन होगा तुम्हारा, सही है, इतना इवेजन होगा ना ट्रांसफरिंग होगी, ना कस्टमर को पता चलेगा, ना ऑडिट प्रॉपर हो पाएगा। ऑडिट हम सेल्स परचेस पे करते हैं, ना स्टॉक मेंटेन हो पाएगा। यस सर, बहुत सारे प्रैक्टिकल इश्यूज जाएंगे। आई होप यू अंडरस्टूड। इसलिए जितनी भी कंट्रीज है जिन्होंने gst मैकेनिज्म लाया और वैट यूज किया, उसमें वैट मतलब क्रेडिट, वैट मतलब credit, tax only on value addition, किसी ने एडिशन मेथड यूज नहीं किया है।
क्योंकि प्रैक्टिकली उसको अप्लाई करना पॉसिबल ही नहीं है, उसके बहुत सारे ड्रॉबैक है। इसलिए सभी ने एक मेथड यूज किया और वो मेथड है इनवॉइस मेथड, जिसमें ट्रांसपेरेंटी, ट्रांसपेरेंसी सुपर मेंटेन होती है, ऑडिट प्रॉपर होता है, परचेस क्या किया, सेल्स कितनी वैल्यू थी, कस्टमर को पता चलता है, कस्टमर को टैक्स पता चलता है, सेपरेट पता चलता है। ओके, कहीं पे मेरे से गड़बड़ तो नहीं की जा रही है, कोई 5% का गुड्स 28 तो नहीं लगाया जा रहा है। यस और no? So invoice method is, I propose to all finance minister of the states कि we should follow in India invoice method rather than addition method. What do you think? हमने कौन सी मेथड लेना चाहिए? Invoice method. I am, I, I, I need unanimous resolution. हाँ, तो हम जब gst लॉ बनाएंगे, ओके साइलेंट प्लीज, हम जब gst लॉ बनाएंगे तो gst लॉ हम एडिशन मेथड पे नहीं जाएंगे, हम क्या इनवॉइस मेथड पे जाएंगे। ओके, और एक बार हमने लॉ में डिसाइड कर लिया तो पूरे इंडिया में सारे लोगों को इनवॉइस मेथड ही फॉलो करना पड़ेगा। अगर किसी के दिमाग में एक क्वेश्चन होगा, सर कोई एडिशन करता है, कोई इनवॉइस करता है, सबको अब इनवॉइस मेथड ही फॉलो करना पड़ेगा, नहीं तो वो तो कॉन्ट्रडिक्शन हो जाएगा लॉ का, ऑफेंस हो जाएगा। समझ में आया क्या? चलो डन। तो लॉजिक समझा, क्योंकि मुझे पता है कुछ स्टूडेंट के दिमाग में ये क्वेश्चन कल हो सकता था कि ये ऐसा क्यों करते सर, आउटपुट इनपुट। अब, अब समझा होगा, ठीक है। चलो अब यहां पे तो इसका एक स्टेटमेंट बना ले इस बंदे का, डिस्ट्रीब्यूटर का। क्या स्टेटमेंट बनाना है? अब स्टेप्स क्या होती है? सेलर पहले इनवॉइस बनाएगा, उस इनवॉइस में प्राइस लिखेगा, प्राइस पे टैक्स निकालेगा, उस टैक्स को आउटपुट टैक्स बोला जाएगा, उस टैक्स को आउटपुट टैक्स बोला जाएगा, और उसने जो परचेस का इनवॉइस लिया है उसका वो उस पे लगा हुआ क्रेडिट में। सर क्रेडिट क्यों मिलेगा? क्योंकि दिया उसने ही, उसका ही कैश फ्लो है, क्योंकि दिया उसने ही, उसका ही कैश फ्लो है। समझ में आया क्या? कैश आउटफ्लो है। तो स्टेटमेंट ऑफ वैट, यहां लिख दो statement of net VAT, statement of net VAT, output tax कितना है बेटा? 12,000। लेस, लेस क्या? ITC, input tax credit 10,000। Net VAT payable to the government, net VAT payable, और वो आएगा 2,000। ऑनलाइन सबको क्लियर? यस बेटा, सबको अप्लीकेबल है, CA, CMA, CS inter, done, okay. तो ये जो हुआ यहाँ पे, ये स्टेटमेंट किसका बनाया हमने? डिस्ट्रीब्यूटर का बनाया, ठीक है। हाँ, एक सवाल और आ सकता है, ये जो स्टेटमेंट आपने डिस्ट्रीब्यूटर का बनाया, एक सवाल ये आ सकता है, सर ये मैन्युफैक्चरर को नहीं क्रेडिट मिलेगा क्या? मिलेगा, उसने रॉ मटेरियल खरीदा होगा, पर फिर क्या हो जाएगा अगर मैं ऐसे ही पीछे जाते जाऊँ, फिर उसको नहीं मिलेगा क्या? भाई कहीं से तो स्टार्ट करना पड़ेगा ना मेरे को, अरे समझा क्या? पर अगर आपका सवाल होगा कि सर मैन्युफैक्चरर को मिलेगा क्या, तो मिलेगा, उसका भी रॉ मटेरियल है। इज इट क्लियर? चलिए, तो अब यहाँ पे <clears throat> वॉइस नहीं क्या क्लियर? वॉइस सबको क्लियर? हेलो हेलो, नहीं, एक दुसरा ऍडजस्टमेंट सांगतो, जस्ट मिनिट। हे जायचं, साऊंडवर क्लिक करायचं, अ, open sound setting, sound control panel, त्याच्यात रेक-, हॅलो, हां, रेकॉर्डिंगमध्ये मायक्रोफोन, प्रॉपर्टीज, लेवल, लेवलची डीबी वाढवून द्या। हां, एक मिनिट बघून घेऊ। हॅलो, जास्तच वाढली। हॅलो, आताही जास्त वाढली। हॅलो, हाँ, हॅलो हॅलो, चलिए, तो अब अगर आपको समझा होगा, हैं? मैं गायब, हाँ चलिए, तो यहाँ पे अब डिस्ट्रीब्यूटर से जब होलसेलर को जा रहा है, कम ऑन, डिस्ट्रीब्यूटर से होलसेलर को जा रहा है, तो ये केस में होलसेलर की मैं एक बार फिर से, फिर से what is the journal entry? Purchase account debit 120, VAT credit receivable, कितना VAT credit receivable? 12,000 to supplier, done. अच्छा, होलसेलर का वैल्यू एडिशन कितना है? देखो ना डायग्राम में, देखो ना वैल्यू एडिशन कितना है, 30,000 है। होलसेलर का वैल्यू एडिशन 30,000 है, तो वो कितने में सेल करेगा आगे? कितने में सेल करेगा? One thirty, one fifty, sorry, one lakh fifty thousand, perfect. उसके ऊपर क्या लगेगा? वैट एट द रेट 10%, कितना? 15,000। तो इसका स्टेटमेंट बना लोगे, वैट स्टेटमेंट होलसेलर का। अच्छा ये, अ, ड-, अ, ऊपर मुझे बताओ डिस्ट्रीब्यूटर गवर्नमेंट को नेट कितना पे करेगा? 2000 ही देगा ना गवर्नमेंट। अब देखो यहाँ पे ये वाला पॉइंट समझ जाए ना बेटा, मजा आ जाएगा। डिस्ट्रीब्यूटर गवर्नमेंट को, डिस्ट्रीब्यूटर गवर्नमेंट को 2000 ही पे करेगा, डन, लेकिन कस्टमर को 12,000 पास ऑन करेगा। क्यों? पास ऑन 12,000 कर रहा है, 12,000 कर रहा है, पर गवर्नमेंट को तो 2 ही दे रहा है। भाई साहब जब तक बिजनेस चेन चालू है पूरा बर्डन शिफ्ट होता है। नहीं समझा? नहीं समझा, बता दो, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगर आपने ध्यान से देखा होगा तो उसने परचेस करते वक्त पहले ही 10,000 का बर्डन लिया हुआ है, कैश आउटफ्लो हुआ ना उसका दस, 10 वो लिया और अभी डिफरेंस आया तो अरे ना, टोटल बर्डन कितना आया? 12, बर्डन पास ऑन। सर इस पे कोई बर्डन नहीं आएगा, वो पूरा बर्डन पास ऑन 12,000। तो यही कमाल है इनवॉइस मेथड का। इनवॉइस में दिखता 12 है और बराबर 12 ही पे होता है, समझा? उधर सब ओके, और ये साइड परफेक्ट। चलिए तो यहाँ पे 30,000 statement of net VAT for wholesaler बना लो, बना लिया? बना लो statement of net VAT for wholesaler. अब आप बनाओ यार, output tax minus input tax, Statement of net VAT for wholesaler, output tax 15,000, 15,000 है ना, लेस आईटीसी 12,000, 3,000। अच्छा, ये हमने ओटी माइनस आईटीसी ऐसा निकाला। अच्छा, डायरेक्ट 30 का निकालते तो 3,000 ही आता, 3,000 ही आता। समझ में आया ना? चलो, अब रिटेलर का वैल्यू एडिशन कितना था? 40,000 था। ये सुनो, तो अब रिटेलर का वैल्यू एडिशन 40,000, तो वो सेल वैल्यू क्या रहेगी उसकी? 1,90,000 ना, उसके ऊपर VAT, VAT at the rate 10%, 19,000। Statement of VAT निकाल लो उसका, statement of net VAT, OT, OT आप पूरा लिखना, ओटी मतलब आउटपुट टैक्स कितना है उसका? 19,000, लेस आईटीसी ऑन परचेसेस 15,000, कितना बचा? 4,000, नेट वैट पेबल 4,000। डन। आई होप कल से थोड़ा और कॉन्फिडेंस बढ़ा होगा, क्लैरिटी और आई होगी। ठीक है, मुझे बताओ लास्ट कस्टमर, अब लास्ट कस्टमर भी क्रेडिट ले पाएगा कि एंटायर बर्डन? अच्छा, होलसेलर गवर्नमेंट को कितना पे करेगा? हाँ, तो इधर यहाँ पे टैक्स पेमेंट 3,000 आएगा, 3,000 आएगा, और रिटेलर गवर्नमेंट को कितना पे करेगा? 4,000 पे करेगा। तो मुझे बताओ पूरे चेन में गवर्नमेंट का कितना कलेक्शन हुआ? एक मिनट, पूरे चेन में लेते हैं, कितना कलेक्शन हुआ गवर्नमेंट का? 10,000 प्लस कितना? 2,000 प्लस 3,000 प्लस क्या? 4,000। कितना? जितना गवर्नमेंट का टोटल कलेक्शन उतना इनवॉइस का लास्ट टैक्स।
नहीं समझा। मतलब गवर्नमेंट कहीं पे भी एक्स्ट्रा नहीं ले रही है, जितना जितना वैल्यू ऐड होते जा रहा है उसके ऊपर ही गवर्नमेंट ले। लास्ट की जो वैल्यू उतना गवर्नमेंट का टोटल कलेक्शन। इसको कहता है, हम कहते हैं अ-, अ-, यहाँ पे अवॉइडेंस ऑफ कैस्केडिंग इफेक्ट। तो ये मैजिक है, जितना गवर्नमेंट का टोटल कलेक्शन उतना लास्ट इनवॉइस का tax. I hope you understood. ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पे देखो, ये पूरे हमने मैकेनिज्म में देखा। भाई साहब यहाँ प्राइस ओके बिना हमने वैल्यू एडिशन उतना ही रखा, टैक्स रेट भी उतना ही रखा, लेकिन यहाँ कस्टमर को लास्ट प्राइस आ रही थी कितने, two lakhs fifty three thousand three thirty, और यहाँ कस्टमर को लास्ट प्राइस आ रही है okay two lakhs nine thousand last price आ रही है। ये समझा या नहीं समझा? तो ये बताओ कैस्केडिंग इफेक्ट खत्म होने से क्या प्रोडक्ट की प्राइसेस कम हुई? ऑब्वियस है, कॉमन सेंस है, कोई भी बोलेगा कि हाँ प्रोडक्ट की प्राइसेस कम होती है कैस्केडिंग इफेक्ट खत्म हुए तो। अब मैं आपसे सवाल पूछना चाहूँगा, देखना चाहता हूँ कि कौन उतना अवेयर है जो इस क्वेश्चन का आंसर दे सकता है। चैलेंज कर रहा हूँ आपको। यहाँ गवर्नमेंट का रेवेन्यू ले लेते हैं without VAT with cascading effect, ठीक है। यहाँ नहीं नहीं बेटा, मैं पीछ फिर से कह दूँ, जो ऐप पे कनेक्टेड है, जो ऑनलाइन कनेक्टेड है, मैं स्पेशली आज आपको इन बिटवीन टाइम दूँगा क्वेश्चन के लिए, तब पूछो, नहीं तो मिस हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन आपका। मुझे बताओ, यहाँ गवर्नमेंट का कलेक्शन मैन्युफैक्चरर से कितना लिया? 10, कोई क्रेडिट नहीं। डिस्ट्रीब्यूटर से कितना लिया? 13, लो कैलकुलेट करो, 13 प्लस होलसेलर से कितना लिया? 17,300, कोई क्रेडिट नहीं। प्लस रिटेलर से कितना लिया? 23,030। मतलब दो एग्जाम्पल में फर्क देखो, दो एग्जाम्पल में फर्क यह है कि यहाँ पे गवर्नमेंट कलेक्शन है 63,003, एक, एक, एक कोई बोलो 63,330, ये गवर्नमेंट का यहाँ कलेक्शन है विदाउट वैट में, और विथ वैट में गवर्नमेंट का कलेक्शन है कितना? 19,000, 19,000 विथ वैट में। भाई साहब गवर्नमेंट का तो रेवेन्यू बहुत कम हो गया। फिर गवर्नमेंट ने ये सिस्टम लाया क्यों जब इतना रेवेन्यू 1/3 पे आ गया भाई, 1/3 से भी कम पे आ गया?
तो गवर्नमेंट ने सिस्टम लाया क्यों? देखता हूँ आपकी अवेयरनेस क्या है, कोई बता पाएगा कल? Yes, anybody interested there? Okay, कोई नहीं है। इधर, यहाँ माइक, इधर कौन है खड़ा? ओके, उधर माइक दे देना, तब तक इधर बताओ। चलो कौन है? हाँ दो, वहाँ माइक दो ना। मैं देखना चाहता हूँ गवर्नमेंट ने फिर क्यों लाया वैट, जिससे तो रेवेन्यू कम हो रहा है गवर्नमेंट का,
सर gst का जो अल्टीमेट जो टैक्स का बर्डन है कंज्यूमर के पास जाता है और गवर्नमेंट ये नहीं चाहती कि कंज्यूमर ज़्यादा टैक्स पे करे। ये पब्लिक इंटरेस्ट के लिए मतलब
क्यों नहीं चाहते? कौन सा पब्लिक इंटरेस्ट?
मतलब अल्टीमेट कंज्यूमर।
हमारा टैक्स खत्म हो रहा है, मुझे कोई पब्लिक इंटरेस्ट से लेना देना नहीं, मुझे मेरा फायदा। समझ लो मैं यहाँ फाइनेंस मिनिस्टर हूँ और तू रिप्रेजेंट करने आया इंडस्ट्री के बेस पर कि सर क्रेडिट दो, क्यों दूँ क्रेडिट? गवर्नमेंट का क्या फायदा?
सर इसकी वजह से प्राइस बहुत ज़्यादा हाई होगी और डिमांड कम होगी लोगों की, और इसकी वजह से
हाँ अब ऐसे तू अब हाँ बोलो, हाँ
तो इसकी वजह से क्या होगा कि प्रोडक्शन कम होगा और अल्टीमेटली अपने नेशन पर इफेक्ट पड़ेगा इसका।
हाँ चल, अच्छा रीजन दिया, मैं उसको कल करो। इधर देना माइक, उधर माइक देना।
सर फॉरेन इन्वेस्टर इन्वेस्ट ही नहीं करेंगे इंडिया में, और सबसे मतलब अगर पॉलिटिशियन अपने फायदे की बात करे तो वोट ही नहीं देगी जनता उनको।
पॉलिटिशियन नहीं, गवर्नमेंट। अभी अभी कोई पॉलिटिशियन।
अगर है ना गवर्नमेंट की बात करेंगे तो गवर्नमेंट ऑल ओवर इंडिया देखेगी, इकोनॉमी की बात करेंगे तो फॉरेन इन्वेस्टर इन्वेस्ट नहीं करेगी इंडिया में, क्योंकि बहुत ज़्यादा टैक्स हो जाएगा और बिजनेस भी नहीं बढ़ेगा, क्योंकि बिजनेसमैन सोचेगा ही नहीं ना दूसरी जगह कहीं पर इन्वेस्ट करे।
हाँ हाँ हाँ, वेरी गुड। ये भी इसको और मैं क्लैरिफाई करूंगा। यस बेटा, उधर वो माइक बंद करना है। हाँ,
स्पेंडिंग बढ़ेगी।
क्यों माइक नहीं चल रहा है?
हेलो, में कैश इन हैंड ज़्यादा रहेगा तो उनकी स्पेंडिंग पावर बढ़ेगी, जिसमें मनी की साइकिल होगी इकोनॉमी में।
साइकिल होगी। चलो मैं ये, ये वाला पॉइंट एक्सप्लेन करता हूँ, बस यहाँ रुकते हैं। और ऑनलाइन भी बहुत सारे स्टूडेंट ने अच्छी कोशिश की है आंसर देने की, मैं पढ़ रहा था। मैं ये देखो, इंडिया में डेमोक्रेसी है, ओके, कोई गब्बर सिंह गवर्नमेंट नहीं है। अरे आया ना, गवर्नमेंट यहाँ पे लोगों ने चुन के दी है, तो गवर्नमेंट हर केस में अपना फायदा नहीं दे सकती। तुमने सही कहा, अपना फायदा नहीं सकती। कंट्री के लिए क्या जरूरी है, पब्लिक के लिए क्या जरूरी है, इकोनॉमिकल ग्रोथ के लिए क्या जरूरी है, ये सारे फैक्टर को गवर्नमेंट ध्यान रखती है।
और यहाँ पे मेन रोल मैं कहता हूँ प्ले किया डॉक्टर मनमोहन सिंह ने। उन्होंने 1994 में यह कह दिया था कि हम क्रेडिट दे, ये गलत होगा कि हम इतना टैक्स कलेक्ट कर रहे हैं। ओके, हमारी government as a democracy industry के फेवर में काम नहीं कर रही है, पब्लिक के फेवर में काम नहीं कर रही है, फॉर टैक्स पर्पजेस हम हेवी टैक्स लगा रहे हैं, direct as well as indirect. ये समझ में आया क्या? उन्होंने ये प्रपोजल रखा था कि भाई we should bring a VAT system in India. पहले नहीं था, पहले टैक्स ऑन टैक्स था। देखो इससे क्या होता है, एक छोटा सा पहला एग्जांपल लेना चाहूँगा। देखो जैसे अगर आपको बोला जाए कि भाई ये प्रोडक्ट ढाई लाख का है, ये प्रोडक्ट क्या ढाई लाख का है, तो आप सोचते क्या हो कि नहीं यार महँगा है, नहीं लेते हैं, नहीं लेते हैं, मतलब जो प्रोडक्ट सेल होने वाला था वो नहीं हुआ, जिसकी डिमांड क्रिएट होने वाली थी वो नहीं, पर प्रोडक्ट सस्ता हो गया तो आपकी रीच में आ गया, आपकी रीच में आ गया तो आप उसको क्या परचेस करने लगे, आप परचेस करने लगे। जैसी ही परचेसिंग पावर बढ़ी, इकोनॉमिक्स याद आ रहा है ना, डिमांड बढ़ती है, डिमांड बढ़ी कि इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन बढ़ता है, जैसा उसने कहा साइकिल, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन बढ़ता है। अगर इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन बढ़ता है तो भाई साहब वहाँ इंडस्ट्री की ग्रोथ भी होती है और गवर्नमेंट का ओवरऑल रेवेन्यू भी बढ़ता है। एक वर्ड पिक्चर में लाया मैंने क्या, गवर्नमेंट का ओवरऑल रेवेन्यू, जहाँ गवर्नमेंट पहले 10 क्वांटिटी पे डबल टैक्सेशन में टैक्स ले रही थी, आज 30 क्वांटिटी बन रही है, यहाँ 40 क्वांटिटी बन रही है। गवर्नमेंट का अपना ओवरऑल रेवेन्यू बढ़ता है। जितना ज्यादा इंडस्ट्रियलाइजेशन होगा उतना ज्यादा एम्प्लॉयमेंट होगा, जितना एम्प्लॉयमेंट होगा और डिमांड बढ़ेगी, परचेसिंग पावर और बढ़ेगी, ओवरऑल नेट इफेक्ट जबरदस्त आता है उसका। और ये एक्सप्लेन किया था कि यहाँ पे डॉक्टर मनमोहन सिंह ने कि नुकसान नहीं होगा। हम अगर इंडिविजुअल देखें तो अरे यार हम तो बहुत नुकसान करते कि नहीं, आप ओवरऑल देखो गवर्नमेंट को फायदा ही होगा और गवर्नमेंट का रेवेन्यू कम नहीं होगा, ओवरऑल रेवेन्यू बढ़ेगा। दूसरा, अब वैट क्यों लाया गया, क्रेडिट कंसेप्ट क्यों लाया गया? ओके, ये था कि भाई क्रेडिट क्यों दिया जाता है। ओके, दूसरा रीजन था कि भाई साहब अगर आप क्रेडिट नहीं दोगे ना तो ब्लैक मार्केटिंग की चेन तैयार होती है। अब ब्लैक मार्केटिंग की चेन कैसे तैयार होती है बताता हूँ भाई साहब। ये जो बोलता है रिटेलर, रिटेलर पूरी चेन पहले से मैनेज कर लेता है। अब इमेजिन करो कि मैन्युफैक्चरर से ब्लैक मार्केटिंग चालू है, मतलब विथ बिल विदाउट बिल, नहीं समझे, विथ बिल विदाउट बिल, मतलब इन्होंने इतनी जबरदस्त चेन मैच करके रखी कि मैन्युफैक्चरर से वो पर्टिकुलर एक स्टॉक विदाउट बिल आ जाता है, फिर वहाँ से डिस्ट्रीब्यूटर, डिस्ट्रीब्यूटर से होलसेलर। तो क्या हुआ, जब इतना टैक्स का बर्डन है तो एक साइकोलॉजी, कौन देगा इतना टैक्स, चलना ब्लैक मार्केटिंग करें। समझ में आया क्या? ब्लैक मार्केटिंग छुपाओ। और देखो मैं आपको कहूँ क्या, गवर्नमेंट कितना भी कंट्रोल कर ले, जो कंट्रोल करने वाले ऑफिसर है अगर वही इन्वॉल्व रहे, समझ में आ रहा है, तो कितना भी कंट्रोल कर ले कुछ होने वाला नहीं, लॉ कितने भी बना ले। ये यहाँ पे मनमोहन सिंह इनको समझ गया था कि भाई हम कितने भी रूल बना ले, कितने भी सेक्शन बना ले, कितने भी पनिशमेंट दे दे, हैंग तो नहीं कर सकते क्योंकि इकोनॉमिकल लॉ है, पैसों का लॉ है, हैं, कितना भी कुछ भी कर ले, तभी हम अगर पनिशमेंट बेसिस पे लॉ बनाए तो ना मैसेज सही जाता है, समझ में आया क्या, ना कलेक्शन सही हो पाता है, ना फॉरेन कंट्री को मैसेज सही जाता है। तो ऐसे केस में हमें कुछ सिस्टम में ही ऐसा करना पड़ेगा कि लोग खुद होके टैक्स दें। समझ में आया क्या? खुद सामने आए, टैक्स दे, खुद इनवॉइस बनाए, ट्रांसपेरेंसी मेंटेन करे, ओके, ऑडिट करवाए। तो फिर उन्होंने ये सोचा कि छोड़ो यार कि हम क्या इंडिविजुअल बेसिस पे देख रहे हैं, हम ओवरऑल देखते हैं। तो अब देखो क्या हो गया, वैट आने से क्या, वैट आने से क्रेडिट मिलता है, क्रेडिट मिलता है तो लोग खुद होके बोलते हैं इनवॉइस दे भाई, यस और नो। अब इनवॉइस दे मतलब एक चेन बताता हूं। ओके, यहाँ पे अगर रिटेलर ने डिसाइड किया कि नहीं मैं तो इनवॉइस लूंगा, कौन रिस्क लेगा आप, अब इतना थोड़ी टैक्स है 23,000 कम हो गया और मुझे क्रेडिट मिलने वाला है, यस और नो, तो वो इनवॉइस लेगा। अगर वो होलसेलर से इनवॉइस लेगा तो होलसेलर का सेल यहां पे लीगल हो जाएगा, उसकी क्वांटिटी लीगल हो जाएगी। अरे हाँ है ना, तो उसको भी अपनी क्वांटिटी मैच करनी पड़ेगी फिर, तो वो भी अपने, वो डिस्ट्रीब्यूटर से लीगल इनवॉइस मानेगा। फिर डिस्ट्रीब्यूटर ने अगर सेल लीगल किया तो उसको भी परचेस लीगल करनी पड़ेगी। मतलब बिना कंट्रोल किए चेन। और एक ये इंडिविजुअल बेसिस में मत सुनना, ये ओवरऑल सोचना। इंडिविजुअल सोचा कि फिर अगर ऐसा नहीं किया मैंने तो नहीं, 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 ये हम सिस्टम इंडिया का बना रहे हैं। ऐसा नहीं कि इसमें फ्रॉड नहीं होते, बहुत फ्रॉड होते हैं। अभी सबसे ज्यादा स्कैम हुआ है पिछले 2 साल में आईटीसी में। पर भाई वो स्कैम तो दूर की बात, पहले तो लॉ ही चालू नहीं किया मैंने, मैं तो लॉ का बैकग्राउंड बता रहा हूँ, ये सुनो। तो चलिए, बस ऐसे कुछ रीजन थे जिसके वजह से यहाँ पे जो है क्या सिस्टम लाया गया, वैट लाया गया। गवर्नमेंट का रेवेन्यू इसमें कम नहीं हुआ, फायदा पब्लिक को भी हुआ और गवर्नमेंट को भी हुआ। ठीक है, अब इसके बाद भी लास्ट किसी को डाउट होगा सर पर क्रेडिट मिलता ही क्यों है। चलो मैं आपका पर्सनल एग्जांपल लेता हूँ तो दिल को छू जाएगा, फिर मान जाओगे क्रेडिट मिलता ही क्यों है। मुझे बताओ, हमने एक पैकेज दिया we smart ने, एग्जाम्पल है कि आप रेगुलर प्लस ईओ, ईओ मतलब एग्जाम ओरिएंटेड, दोनों बैच अभी लगा लेते हो तो फीस है 1 लाख।
फीस है क्या? एक लाख। पर आपको जो है अभी ऑप्शन मिलेगा, बाद में अगर आप यहाँ पे सिर्फ ईओ लगाओगे तो फीस है पचास हजार या सत्तर हजार, और वैसे अभी लगा लोगे तो एक लाख। अब कोई स्टूडेंट ने यहाँ पे, आप, आप अपनी बात समझना, कोई स्टूडेंट ने यहाँ पे जो है ओके सिर्फ रेगुलर बैच लगाई, फिर उसकी रेगुलर बैच का उसने फीस एटी थाउजेंड दिया और कंबाइंड फीस कितना था? वन लाख। एटी थाउजेंड दे दिया रेगुलर बैच का, फिर उसका मूड हुआ क्या ईओ लगाने का, उसकी साइकोलॉजी क्या रहेगी? वो वापस सत्तर हजार ईओ का देगा क्या? क्या रहेगा? सर सर रेगुलर का अस्सी दिया है, अरे है ना, तो उसमें वन में से वो एडजस्ट कर दो और बाकी का ऊपर का ले लो। वैसे ही तो वैट है सर, परचेस पे उसी गुड्स पे ऑलरेडी दिया हुआ है, नहीं समझ में आ रहा है, उसी गुड्स पे परचेस पे ऑलरेडी मैंने टैक्स दिया हुआ है, अब जितना मैंने क्या वैल्यू एडिशन किया सिर्फ उतने पे लो यार। ये समझा या नहीं समझा? इसके बाद अब एक्स्ट्रा इतना, इससे ज्यादा नीचे जाके मैं लॉजिक दे नहीं पाऊंगा क्योंकि यही मेरे लिए अब बेस्ट एग्जांपल था कि क्रेडिट क्यों मिलते हैं, नहीं तो मना लो, नहीं तो जब तक आप नीचे उतरते हो हर स्टेप पे कहो क्रेडिट मिलता है, क्रेडिट मिलता है, जब तक नीचे पहुंच जाओगे क्रेडिट खुद को ही मिल जाएगा। हाँ समझ में आया कि नहीं आया? चलिए तो अब ये ट्रांजेक्शन हमने देखा, क्लियर वैट क्रेडिट क्यों मिलते हैं, किसी को कोई डाउट? पूरा मैकेनिज्म ऑनलाइन जो स्टूडेंट कनेक्टेड है सबको क्लियर? हाँ हाँ माइक देना।
सर अल्टीमेट कंज्यूमर्स को बड़े प्रोडक्ट्स को छोड़ के लाइक नॉर्मल डेली गुड्स या फिर नॉर्मल गुड्स जो हम डेली कंजम्पशन में यूज़ करते हैं उसके लिए तो कंज्यूमर को इनवॉइस की ज़रूरत नहीं है, तो वो बोल सकता है कि मेरे को 150 पे ही बिलिंग करो।
यस, अल्टीमेट कंज्यूमर लेवल पे फ्रॉड होते हैं, पर सिर्फ अल्टीमेट कंज्यूमर लेवल पे, यानी जब लास्ट ट्रांजेक्शन होता है बिटवीन बी टू सी वहां फ्रॉड हो सकता है, ठीक है, पर उसके पहले वाले चेन में फ्रॉड नहीं हो सकता क्योंकि सबको बिल चाहिए, हर किसी को क्रेडिट लेना है।
हाँ।
समझ में आया? ओके, और कोई डाउट? बोलो बेटा।
अ, सर यहाँ पे जो अपनी चैन बताए विथ वैट वाली, सर उसमें अल्टीमेट कंज्यूमर तो 19,000 पे कर रहा, लेकिन सर जब वो स्टेटमेंट ऑफ नेट वैट बना रहे तब भी तो वो हर स्टेज पे मतलब गवर्नमेंट को पे हो रहा, तो सर मतलब उस हिसाब से तो टोटल 38,000 पे हो रहा।
हैं?
सर ये जो लास्ट सेल है ना अल्टीमेट कंज्यूमर की, तो उसमें वो 2,09,000 प्राइस दे रहा, तो उसमें 19,000 वैट है। और सर ये जो मतलब चैन थी उस अपन गवर्नमेंट को नेट दे ना।
तो नेट ही दे रहा है ना वो 19 माइनस,
हाँ?
पर गवर्नमेंट एक से थोड़ी ले रही है 19, गवर्नमेंट ऐसा सबसे थोड़ा थोड़ा लेके टोटल ले रही है 19, एक से थोड़ी ले।
अच्छा, यस सर,
मैं तो ये बताना चाहता था कि वे सबसे जो टोटल लिया
उसका 19।
वो 19 है और वो मैच होता है लास्ट इनवॉइस से।
Yes sir, यस सर।
समझ में आया क्या? यही बताया ना मैंने। हाँ, तो चलिए अब आ जाइए आप उस पेज नंबर पे, जो पेज नंबर पे हमने लिखा था concept of value added tax, वहां उस पेज नंबर पे आ जाओ सारे। जाने देना वंदना, वो एडिशन मेथड और इनवॉइस मेथड में मत जा, हम ये अभी समझा क्या इनवॉइस मेथड, दैट्स इनफ, ठीक है। तो जितना खींचेगी फिर और कंफ्यूजन होगा, वो सिर्फ रेफरेंस के लिए था addition method. Okay, follow the invoice method. आप इनवॉइस बना रहे हो, इनवॉइस कैसे बनता है मैंने बता दिया ना कल, ठीक है। हाँ चलो, अरे क्या तुम क्यों बच्चे जैसे कर रहे हो? कस्टमर तो लास्ट ट्रांजेक्शन में कितना था, टू लैक्स नाइन थाउजेंड ही पे करेगा ना, टोटल करो ना, कस्टमर उतना ही पे करेगा। चलो एक बार पढ़ो आप। और अब मैंने जो नेक्स्ट पेज पे एग्जांपल दिया है ना, आप पढ़ कर, पढ़ कर, पढ़ कर यहाँ वैल्यू एडिशन 400 रखा है, यहाँ वैल्यू एडिशन कितना, ये होमवर्क है आपके लिए। मैं सिर्फ पहला ट्रांजेक्शन बता देता हूं आपको, ये पूरा स्टेज कंप्लीट करना है होमवर्क में, होमवर्क में कंप्लीट करना है समझ कर एक बार। तो अच्छा, ट्रांजेक्शन आपको क्या लेना है, वैट वाला, वैट वाला मतलब क्रेडिट लेना है। पहले ट्रांजेक्शन का मैं बता देता हूं, प्राइस 1000 समझ लो, प्राइस 1000 और उसका वैट रेट, वैट रेट 10% यानी कितना, 100। बस मैं पहले ट्रांजेक्शन का बता दूंगा, बाकी सब जगह मैंने वैल्यू एडिशन दिए हैं। यस और नो? आप साइड में स्टेटमेंट बनाओगे, आप सेल इनवॉइस बनाओगे, स्टेटमेंट में क्रेडिट लोगे, यस और no? This is homework for you, मैं कल चेक करूंगा। डन, ओके, ये आप होमवर्क कंप्लीट करोगे। सबके वैल्यू एडिशंस मैंने दिए वहां पे। चलो, deficiency in existing value added taxation system, ये प्रायोरिटी बी में रखो, क्योंकि 2017 के पहले क्या प्रॉब्लम जा रहे थे वो एग्जाम में वो नहीं पूछेंगे, पर मटेरियल में दिया है, समझाने की पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। अब देखो, पहला double taxation. Earlier the item were treated both as a goods और क्या सर्विसेज एंड लेड टू क्या डबल टैक्सेशन। पहले तो टाइटल ध्यान से सुनो, वो कह रहे deficiency in the existing value added tax system. Existing का मतलब वहां लिख दो before first of, before first July 2017, मतलब फर्स्ट जुलाई 2017। पेज नंबर मैं बार बार नहीं बताऊंगा, ट्रैक आपको रखना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ फेस टू फेस में सारे स्टूडेंट ट्रैक रख पा रहे हैं, तो ऑनलाइन वालों को क्या दिक्कत जा रही है, ठीक है। तो बिफोर फर्स्ट जुलाई 2017 म-, कुछ इस पे एज अ गुड्स और as a service double taxation लगते थे। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे बता देना चाहता हूँ, आ, सिम कार्ड, ध्यान से सुनिएगा, क्या SIM card. Airtel company, BSNL company जब सिम कार्ड बेच रही है, पहले सिम कार्ड कुछ तीन सौ रुपये चार सौ रुपये के मिलते थे, फाइव हंड्रेड तक प्राइजेस थी सिम कार्ड की। तो समझ लो यहाँ पे एयरटेल कंपनी ने लगभग टेन लाख सिम कार्ड बेचे इस मंथ में, तो टेन लाख सिम कार्ड इंटू फाइव हंड्रेड, तो जो भी रेवेन्यू कलेक्शन हुआ, तो VAT department, VAT state government का डिपार्टमेंट था, कुछ याद आया क्या? वैट यानी सेल्स टैक्स, सेल्स टैक्स किसके पास था? State government. तो स्टेट गवर्नमेंट डिपार्टमेंट जो थी वो एयरटेल कंपनी के पास जाती थी और कहती थी कि भाई तुमने दस लाख इंटू पाँच सौ कर लो जो भी अमाउंट होती है, ओके, तो ये पचास करोड़ पे आपको क्या पे करना पड़ेगा? वैट, क्योंकि आपने सिम कार्ड बेचा। SIM card is a goods, movable goods यानी any kind of movable property, तो तुमने सिम कार्ड बेचा तो ऐसे केस में पचास करोड़ पे वैट दो। नाउ समझ लो एयरटेल कंपनी ने कहा सर ठीक है वैट पे कर देंगे हम। फिर नेक्स्ट डे आता था सर्विस टैक्स डिपार्टमेंट जो सेंट्रल के हाथ में था, सर्विस टैक्स के हाथ में था सेंट्रल दो हज़ार सत्रह के पहले, और वो आता था और वो कहता था एयरटेल को तुमने सिम कार्ड बेचे, हाँ ये तो सर्विस है। एयरटेल ने कहा कैसे, सिम कार्ड तो जरिया है, तुम पांच सौ रुपए एक्टिवेशन के ले रहे हो, सिम कार्ड तो जरिया है, तुम एक्टिवेशन के पांच सौ ले रहे हो, तो ऐसे केस में ये, ये जो पांच सौ है वो टोटली सर्विस है, और सर्विस है तो ऐसे केस में जहां तक है टोटल पे सर्विस टैक्स आ जाएगा, आप सर्विस टैक्स दो सेंट्रल गवर्नमेंट को। पर सर मन नहीं मान रहा है, जैसा आपको जो मैं नोट्स देता हूं और जब मैं पढ़ाता हूं आप नोट्स में देखते हो, नोट्स तो जरिया है, मेन मेरी सर्विस है।
अरे समझाया नहीं समझा? नोट्स, अरे ताली बजाओ तो जोर से अच्छे से बजाओ यार। हाँ तो यहाँ पे तो ऐसे केस में आपका और मेरा जुड़ने का जरिया नोट्स है, पर मैंने आपको नोट्स नहीं बेची, सर्विस दी है, सर्विस प्रोवाइड की है। समझ में आया? वैसे ही सर्विस टैक्स डिपार्टमेंट का एयरटेल कंपनी को कंटेंशन था कि सिम कार्ड तो सिर्फ क्या जरिया है, आपने पांच सौ रुपए एक्टिवेशन के लिए टेलीकम्युनिकेशन सर्विस के, समझ में आया क्या? सर्विस टैक्स दो। नाउ एयरटेल डिपार्टमेंट परेशान, एयरटेल डिपार्टमेंट कह रहा है कि एक बताओ यार, एक तो मेरे कॉन्ट्र-, मेरे ट्रांजैक्शन को गुड्स बोलो और वैट लो, अरे है ना, या फिर सर्विस बोलो सर्विस टैक्स, दोनों डबल डबल, ये क्या इश्क है? अरे है ना, तो ये आप जहां तक है कि आप डबल दे रहे हो। तो ऐसे केस में जहां तक देखा जाए तो वैट हो, तो फिर एयरटेल कंपनी सूट फाइल कर रही है दुनिया भर की केसेस कोर्ट में कि ये गुड्स है या ये सर्विस है, क्योंकि गुड्स का रेवेन्यू स्टेट, सर्विस का रेवेन्यू सेंट्रल, सेंट्रल के पास था। अब समझ लो एयरटेल कंपनी स्टेट वालों के पास जा रही है, okay state department VAT department जा रही है, सर मैं आपको वैट नहीं दूंगा। स्टेट वालों ने कहा क्यों, कल आके गए ना आपके ऑफिस में, चाय भी पिलाई नहीं आपने, चाय पानी भी नहीं किया आपने, अरे आया ना, क्यों नहीं देंगे सर, वो सेंट्रल वाले आए थे, वो कह रहे हैं सर्विस है और इस पे सर्विस टैक्स दो। स्टेट वालों ने कहा कौन सेंट्रल वाले, हमें नहीं पता, स्टेट में आप गवर्नमेंट चल रही है, सेंट्रल में हो गए मोदी जी, कलकत्ता में, बंगाल में यहाँ ममता बनर्जी दीदी है, समझ में आया क्या, हो गए सेंट्रल में, हमें नहीं पता। अरे यहाँ आया ना, हमें हमारा टैक्स एज अ वैट पूरा 50 करोड़ पे 12% 10% जो भी होगा चाहिए। अरे sir but no but shut, फिर ये सेंट्रल वाले जो है, सॉरी एयरटेल डिपार्टमेंट, एयरटेल जो है कंपनी गई सेंट्रल वालों के पास, सर वो तो गुड्स था, वो वैट मांग रहा है, फिर आप सर्विस टैक्स, आप कैसे सर्विस बोल सकते हैं? सर्विस टैक्स डिपार्टमेंट हम नहीं जानते स्टेट वालों को, सर गवर्नमेंट ही झगड़ रही है। हाँ गवर्नमेंट डिपार्टमेंट अपना अपना रेवेन्यू कलेक्ट कर रही है, हम नहीं जानते। भाई तुम्हारे दोनों के झगड़े में फंस कौन रहा है? टैक्स पेयर। अरे यार कोई गुड्स बोलो कोई सर्विस बोलो, पर दोनों के झगड़े में टैक्स पेयर फंस रहा है। ये कैसा यहां पे ओके ये कैसा इश्क है, और परेशान हो रहा हूं, और मैं डबल टैक्सेशन क्यों दूं? ओके, मैं भी एक इंडिपेंडेंट इंडिया का बंदा हूं। ओके, इतना, इतना हफ्ता टैक्स, टैक्स लीगल हफ्ता, ये क्या बात हुई? फिर मैं केस फाइल कर रहा हूं, जो भी है। भाई साहब यहां इतनी परेशानी थी तो इंडस्ट्री कहती थी, टैक्स पेयर कहते थे कि क्यों नहीं तुम दो एक हो जाते और दोनों एक हो जाके एक ही टैक्स लगाते। समझ में आया ना, क्यों तुम ऐसा नहीं करते? तो आखिरी में 2017 में दोनों एक हो गए और दोनों ने मिलकर एक टैक्स लगाया जिसका नाम था क्या? gst. और ये समझा नहीं समझा? तो ये डेफिशिएंसी थी पुराने लॉ में जो gst ने खत्म कर दी। अरे समझा क्या? तो हम gst के फायदे तो बाद में देखेंगे, अभी तो हम देख रहे थे पुराने लॉ में क्या डेफिशिएंसी थी। समझ में आया क्या? तो डबल टैक्सेशन एक बार फिर से पढ़ता हूं। Earlier some item were treated both as a goods and services that led to क्या? डबल टैक्सेशन। दूसरा, no set off of CENVAT. CENVAT मतलब एक्साइज, लिख दो वहां पे, सेनवैट मींस एक्साइज। इंडिया में दो वैट थे, सेंट्रल वैट मतलब एक्साइज और स्टेट वैट मतलब सेल्स टैक्स। समझ में आया क्या? सेनवैट का मतलब होता है एक्साइज या सेंट्रल वैट, ठीक है। CENVAT and state level VAT were value added tax, but cross credit of these were not possible as a CENVAT was central levy and other one was क्या? State levy. एक एग्जाम्पल थोड़ा आपको इमेजिनेशन पढ़ाओ कैसे होना चाहिए क्लास में और आपका कैसे, जो ऑनलाइन कनेक्टेड है वो भी स्टूडेंट्स इमेजिन करो 2017 के पहले का सिचुएशन, ठीक है। और वो सिचुएशन में इमेजिन करो ट्रेडर, <clears throat> ट्रेड, ट्रेडर बोल रहा हूं मतलब जो गुड्स परचेस करता है और बेचता है और मैन्युफैक्चर कर रहा हूं वो भी ट्रेडर ही है, पर वो प्रोड्यूस करके बेचता है। समझ में आया? समझ लो मेरी इलेक्ट्रॉनिक शॉप है, मेरे इलेक्ट्रॉनिक शॉप में यहाँ पे रेफ्रिजरेटर, कूलर वगैरह दुनिया भर के इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स है। मैं परचेस कर रहा हूं और क्या बेच रहा हूं। मेरे परचेस जैसे वॉशिंग मशीन हुई, रेफ्रिजरेटर, डायरेक्ट एलजी कंपनी से है। एलजी की फैक्ट्री पुणे में रांजनगांव में है, यहां से आगे बढ़ते हैं, ठीक है। और मैं पुणे का ट्रेडर हूं और पुणे रांजनगांव यहां से फैक्ट्री से माल मेरे शॉप में आ रहा है, मैंने परचेस किया। मुझे ये बताओ, फैक्ट्री से 2017 के पहले, 2017 के पहले फैक्ट्री से माल मेरे शॉप में आ रहा है, यहां मेरी लक्ष्मी रोड पे शॉप है, ठीक है। अब यहाँ शॉप में माल आ रहा है तो मुझे बिल कैसे आएगा 2017 के पहले? मैन्युफैक्ट्री से माल आ रहा है, बिल वैल्यू कौन से टैक्स लगा के आएगा? मैन्युफैक्चर से आ रहा है, इसलिए बंदा एक्साइज लगा के देगा, यानी सेनवैट एक्साइज लगा के देगा, मतलब सेनवैट प्लस तो मुझे वैट भी लगा के देगा, क्योंकि उसको दो करंट लगते हैं। बताओ दो करंट कौन से लगते हैं? और देखो मैंने वो आधी घंटा जो करंट लगने वाला लिया ना, तब जाके अभी ये चीजें समझ में आ रही है। ये समझा क्या? तो कोई भी डिस्कशन हमारा वेस्ट नहीं जाएगा। हाँ, कुछ बच्चों को हो सकता है कि विशाल सर स्टार्टिंग के तीन चार लेक्चर में स्लो लगते होगे, लगने दो, पर मुझे पता है मैं क्या चीजें बांध रहा हूँ। यस और नो? हाँ, तो अब यहाँ पे क्या क्या लगा के देगा वो मुझे? एक्साइज और सस। चलो मेरे पास बिल आ गया, एक कोई ब्लैंक पेज है? नहीं है कोई rough blank page? Rough blank page आएगा? हाँ दे, चलो हो जाएगा, बस इतना इतना इनफ है, जाते जाते लेके जाना। ये मैं डीलर हूँ, ओके, और मेरे पास ये जो है बिल आ गया। किसका बिल आया मेरे पास? सप्लायर का। सप्लायर का नालायक <laughs> ठीक है, सप्लायर का बिल आ गया, एलजी का बिल आ गया, रेफ्रिजरेटर, वॉशिंग मशीन जो भी मैंने खरीदा, ओके, जिसमें एक्साइज लगा और क्या लगा? वैट। ये मेरा परचेज बिल है। अब मुझे ये बताओ, जब मैं वो प्रोडक्ट आगे सेल करूंगा, जब आगे सेल, कोई शॉप में आया, उसको रेफ्रि-, एक रेफ्रिजरेटर पसंद आया, किसको वॉशिंग मशीन पसंद आ गई, वो खरीद रहा है। जब मैं कस्टमर को बिल दूंगा, आई रिपीट, जब मैं कस्टमर को बिल दूंगा तो मैं एक्साइज वैट दोनों लगाऊंगा या ओनली वैट लगाऊंगा? ओनली वैट लगेगा। क्यों वैट लगेगा? क्योंकि मैंने मैन्युफैक्चरिंग को टच ही नहीं किया, मैंने सिर्फ सेल्स को टच किया है। समझ में आया? तो मैं सिर्फ वैट लगाऊंगा तो मेरे आउटपुट टैक्स में वैट ही दिखेगा। मेरे आउटपुट टैक्स में वैट। वैट कौन से गवर्नमेंट का रेवेन्यू है? स्टेट का। इमेजिन कर पा रहे हो सिचुएशन? वैट स्टेट, तो मेरे आउटपुट टैक्स में महाराष्ट्र वैट दिखेगा और मेरे इनपुट में दो इनपुट टैक्स दिखेंगे। बताओ कौन से दो इनपुट टैक्स दिखे? CENVAT and VAT, CENVAT and VAT. अब सवाल क्या है? सवाल ये है कि क्या मैं दोनों के सेट ऑफ, क्योंकि मैंने तो दिए परचेस पे, क्या मैं दोनों के सेट ऑफ अगेंस्ट वैट ले सकता हूं क्या? नहीं, नहीं ले सकते थे आप 2017 के पहले। समझ में आया क्या? क्यों नहीं ले सकते थे दोनों 2017 के पहले? क्योंकि सेट ऑफ देना मतलब आपका आउटपुट टैक्स कम करना।
सेट ऑफ देना मतलब आपका आउटपुट टैक्स कम करना। ये आउटपुट टैक्स कौन से गवर्नमेंट का था? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र बोलेगी मेरा वैट एडजस्ट कर भाई, परचेस पे जो मेरा वैट है वो एडजस्ट कर, क्योंकि वो मैंने लिया हुआ है एलजी कंपनी से। ये सर नो, तो वो एडजस्ट कर। सेंट्रल का मैं क्यों एडजस्ट करके दूँ मेरे रेवेन्यू से? इन शॉर्ट 2017 के पहले ओके सेनवैट के क्रेडिट वैट में नहीं मिलते थे और वैट के क्रेडिट सेनवैट में नहीं मिलते थे। समझ में आया क्या? यानी कैस्केडिंग था। पर आज ऐसा नहीं है दोस्तों। आज अगर मैं एलजी कंपनी से खरीदूं तो मेरे इनपुट में भी सीजीएसटी, एसजीएसटी और आउटपुट में भी सीजीएसटी, एसजीएसटी, सी का सी में, एस का एस में, दैट्स ऑल, मेरे सब एडजस्ट हो जाएगा। समझ में आया क्या? ऑनलाइन जो भी स्टूडेंट कनेक्टेड है समझ में आया? डन। तो यहाँ पे ओके गवर्नमेंट डिफरेंट थी, आज, आज भी गवर्नमेंट डिफरेंट है, पर दोनों मिलके टैक्स लगा रहे हैं। दोनों मिलके टैक्स लगाने का सबसे बड़ा फायदा यह है कि आज ऐसी सिचुएशन तो नहीं आएगी कि मेरा आउटपुट में सिर्फ स्टेट ही है और इनपुट में सेंट्रल स्टेट है, क्योंकि आज दोनों में सेंट्रल स्टेट रहेंगे ही रहेंगे। Is it clear? Okay, चलिए, तो ये हुआ regarding to no set off. CENVAT और state VAT were value added tax, but cross credit, underline, cross credit of those were not possible as CENVAT was central levy and, uh, other than was क्या state levy. Third, cascading effect of taxes. CENVAT did not include value addition chain in distributive trade after the stage of production, and in the state level VAT also CENVAT load the goods was not, CENVAT load, load on the goods was not क्या removed. तो, अ, थोड़ा इसको सिंपल वर्ड में अगर आपको लिखना है या समझना है तो CENVAT credit was not available to the distributor, distributing chain. क्यों नहीं मिलता था? क्योंकि उनके आउटपुट में वैट लगता था, अरे है ना। तो अगर क्रेडिट नहीं मिलता है, मुझे बताओ, अगर क्रेडिट नहीं मिलता है तो फिर क्या होगा? परचेस में ऐड हो जाता है, कॉस्ट में ऐड हो जाएगा। क्रेडिट नहीं मिलता है तो परचेस में ऐड हो जाता है, तो it leads to cascading effect, it's leads to तो वही कहना चाहते थे कि कैस्केडिंग ऑफ टैक्सेस हो रहा है। क्यों? क्योंकि डिस्ट्रीब्यूटिंग चेन में सेनवैट का जो लोड हुआ है, सेनवैट अमाउंट जो लोड हुआ है उसका क्रेडिट नहीं मिल रहा है। नाउ नेक्स्ट, दो minute. Several taxes not subsumed in VAT. For a single transaction, multiple taxes in multiple form were required to be paid, like luxury tax, entertainment tax and etc. और वैसे भी पहले क्या था कि स्टेट लेवल पे ही इतने सारे मल्टीपल टैक्सेस थे, सब मर्ज और सबस्यूम नहीं हुए थे, ठीक है। लग्जरी टैक्स था, एंटरटेनमेंट टैक्स था, ऑक्ट्राय था, लॉटरी टैक्स था, एंट्री टैक्स था, सारे स्टेट्स के थे, पर वो भी सबस्यूम नहीं थे।
आज सब सबसिम हो गए ना। उसके बाद में non integration of VAT and service tax, VAT और सर्विस टैक्स में भी यहाँ पे कोई, अ, यहाँ पे, अ, क्रेडिट नहीं थे, क्रेडिट नहीं थे क्योंकि सर्विस टैक्स सेंट्रल का था, सर्विस टैक्स सेंट्रल का था और वैट स्टेट का था। सर एग्जाम्पल दो, एग्जाम्पल के तौर पे आज ये क्लास समझ लो 2017 के पहले चालू है, इमेजिन करना 2017 के पहले चालू है। मैंने ये कैमरा खरीदा हुआ है, टीवी खरीदा हुआ है, लाइट्स खरीदे हुए हैं, फैन खरीदे हुए हैं। जब मैंने फैन खरीदा था तब मेरे इस पे क्या लग के आया, वैट। कैमरा खरीदा, गुड्स है, क्या लग के आया, वैट। लाइट्स क्या लग के आया, वैट। और मेरे आउटपुट में सर्विस टैक्स है, क्योंकि मैं आपको सर्विसेज के बिल दे रहा हूं, तो मेरे आउटपुट में सर्विस टैक्स है। तो अब मैं गवर्नमेंट को कह रहा हूं कि सर मेरे इनपुट में वैट है, आई रिपीट, में इनपुट में क्या है, वैट है, और आउटपुट में सर्विस टैक्स है, तो मुझे क्रेडिट दे दो। नहीं मिलता था। अरे सर पर मैं अल्टीमेटली इन बच्चों के लिए तो यूज कर रहा हूं, बिजनेस के लिए तो यूज हो रहा है, तो मुझे क्रेडिट दे दो। नहीं, वैट का क्रेडिट सर्विस टैक्स में अलाउड नहीं था। Again leads to cascading effect, cascading effect हो रहा था। ओके, तो इंटीग्रेशन ऑफ वैट और सर्विस टैक्स नहीं था। देखो VAT on goods was not integrated with service tax at the state level, so cascading effect of service tax was not क्या, रिमूव्ड, रिमूव्ड। उसके बाद में नेक्स्ट यहाँ पे cascading nature of CST, CST मतलब लिख देना central sales tax, central sales tax, वो भी उसके भी क्रेडिट्स नहीं मिलते थे, उसका भी कैस्केडिंग इफेक्ट था। एंड हाई कंप्लायंस कॉस्ट, हाँ हाई कंप्लायंस कॉस्ट वाला एग्जांपल मैं शायद कल या परसों ले चुका हूं। ओके, आपको याद है, आपको एक्साइज तो एक्साइज डिपार्टमेंट आ रहा है, उसके रिकॉर्ड्स अलग, वैट डिपार्टमेंट आ रहा है, उसका चाय पानी रिकॉर्ड्स अलग, ये कुछ याद आ रहा है क्या? तो हमें इतने रिकॉर्ड्स मेंटेन करने पड़ते थे, एक्साइज के अलग, वैट के अलग, इनकम टैक्स के अलग, ये समझ में, ऑक्ट्राई के अलग, एलबीटी के अलग। तो इससे एक बंदे की मैन्युफैक्चर सॉरी कंप्लायंस कॉस्ट बहुत बढ़ जाती है। दोस्तों ये ना इतना फायदा मिला कि आज हमें सिर्फ एक ही लॉ में रिकॉर्ड मेंटेन करने पड़ते हैं, स्टॉक रिकॉर्ड, और वो है सिर्फ gst. पहले इतने अलग-अलग लॉज के रिकॉर्ड्स थे, अलग-अलग फॉर्मेट थे। मैंने आपको कहा था एक ही रिसिप्ट हो जाए तो कितना अच्छा हो जाएगा, एक ही एडमिशन फॉर्म हो जाए तो कितना अच्छा हो जाएगा। समझ में याद आया क्या आपको? तो यस, पहले कंप्लायंस कॉस्ट भी बहुत ज्यादा थी। ओके, अब इसको याद कैसे रखना, देखो छोड़ना नहीं कॉन्सेप्ट को। भाई ये तो आपने पढ़ लिया, कॉन्सेप्ट को समझ लिया, मजा आ गया, सर ने बहुत अच्छा समझा दिया, एग्जाम्पल भी अच्छे दिए, सब ठीक है। एग्जाम में क्या लिखूं, समझ में आया? एग्जाम में क्या, तो इसको शॉर्ट करते हो कैसे याद रखना। देखो सबसे पहले तो मैंने देख लिया, पढ़ लिया, भाई कैस्केडिंग इफेक्ट वाले 3 पॉइंट है, तो मेरे को अगर 5 मार्क का क्वेश्चन आया तो 2.5 तो पक्के।
और वो इजी भी है। बताओ कौन से कैस्केडिंग वाले तीन पॉइंट है? ओके, एक सेनवैट का क्रेडिट नहीं था, दूसरा सर्विस टैक्स। बीकॉम में कैसे बैटिंग करते हो? यहाँ पूरी वैसे नहीं करना है, पर थोड़ा तरीका बताता हूँ। बीकॉम में बैटिंग करते हो मतलब पता होता है जो भी क्वेश्चन पढ़ते हो पता होता है, दो लाइन बराबर दो पेजेस कंप्लीट करके आते हो। यहाँ नहीं करना है, पर यहाँ एक तरीका बताता हूँ कि उस तरह से याद कैसे करना। ये वर्ड टू वर्ड लिख के वगैरह जहां लिखने की जरूरत है मैं वहां बता दूंगा, जहां टेक्निक अप्लाई करना वहां टेक्निक ही अप्लाई करना, वहां अपना टाइम वेस्ट आपको नहीं करना। समझ में आया क्या? तीन पॉइंट क्लियर दिख रहे हैं क्या कैस्केडिंग इफेक्ट वाले? कौन से तीन पॉइंट कैस्केडिंग? सेनवैट का, सर्विस टैक्स का और सीएसटी का। अरे है ना, तो ये तीन पॉइंट फटाक से लिख देंगे। दूसरे, दूसरा हमको एक दिख रहा है डबल टैक्सेशन, क्या? गुड्स और सर्विस। ओके, मतलब एक ही गुड्स पे दो दो टैक्स लगते थे। तीसरा हमें यहां पे ओके एक याद रखने लायक पॉइंट कंप्लायंस कॉस्ट। ये याद रखने लायक पॉइंट कौन सा? कंप्लायंस। चलो चार पॉइंट तो हो गए, पांच पॉइंट हो गए, ओके बात खत्म। अब इतनी इससे ज्यादा एक्स्ट्रा याद रहा तो अच्छी बात। आपका अप्रोच पढ़ते वक्त बहुत इंपॉर्टेंट है। जो स्टूडेंट ने ऐसे अप्रोच से पढ़ा उसकी पॉजिटिविटी ट्रिमेंडस बूस्ट हो जाती है, और जो स्टूडेंट ने अरे और वर्ड टू वर्ड लिखना पड़ेगा, लिख के देखना पड़ेगा और मुझे पॉइंट याद आ रहे क्या, उसको पहले ही याद आ रहा है। जो स्टूडेंट ने ये अप्रोच से पढ़ा, बर्डन लेके पढ़ा, उसकी जो निगेटिविटी बूस्ट होगी ना भाई, तो उसको संभालना बहुत मुश्किल है फिर। मेरी बात समझेंगे आप? जितना हो सके जो भी पढ़ रहे हैं, जहां पॉसिबल है, उसको इजी वे में सोचने की कोशिश करो। अपने आप पे ट्रस्ट रखो कि आपको याद आ गया ना, मैं लिखूंगा तो मार्क्स आएंगे। ज्यादा इस पे बर्डन मत डालो, वैसा वैसा ही नहीं लिखा तो, वही वर्ड्स नहीं आए तो, फिर मुझे एग्जाम में जो है ओके वो वर्ड्स नहीं आए, मार्क्स नहीं मिले तो। भाई साहब पहले याद तो कर, पहले इजी वे में समझ तो ले। तो चलो देखो अब आपको ऐसे भी तीन पॉइंट्स किसके, तीन पॉइंट्स किसके? कैस्केडिंग पे। किसके का कैस्केडिंग? सेनवैट का, सर्विस टैक्स का, सीएसटी का। एक point double taxation, okay double taxation का, और एक पॉइंट बेटा हाई कंप्लायंस कॉस्ट। बाकी जो याद रहता है कर लेना। समझ में आया क्या? चलो डन। ओके, तो इस तरह से यहां तक का डिस्कशन हमने किया। अब gst लास्ट आते हैं, seamless flow of credit. GST also based on VAT. I repeat, GST also based on VAT. मतलब मतलब gst में भी टैक्स ये वैल्यू एडिशन पे ही लगाया जाएगा और आपको इनपुट टैक्स के क्रेडिट दिए जाएंगे। वैट एक सिस्टम है, tax only on value addition. Okay, अब मैन्युफैक्चर के केस में अब थोड़ा ध्यान से सुनना और इस डायग्राम में मेरे साथ लिखते जाना, ठीक है। समझ लो आप मैन्युफैक्चरर हो, आई रिपीट, आप कौन? मैन्युफैक्चरर। आप रॉ मटेरियल गुड्स खरीद रहे हो और आप सर्विसेज भी खरीद रहे हो, ठीक है। कोई भी बिजनेस करते वक्त दो चीजें कंटिन्यूअस लगती है, ध्यान सुनना, दो चीजें कंटिन्यूअस लगती है, एक लगता है गुड्स और एक लगती है services. For example vsmartacademy का एग्जांपल लो, आप तक मेरी सर्विस पहुंचाने के लिए, ये बिजनेस प्रोफेशन कैरी आउट करने के लिए मुझे कंटिन्यूअस हर मोमेंट पे दो चीजें लग रही है। ओके, एक है goods, camera, goods laptop, goods lights, goods ये फर्नीचर, बेंचेस, अरे है ना, ये चीजें लग रही है। साथ साथ में सर्विस, मेरा staff plus faculty service plus internet service plus editing service plus marketing service. समझ में आया क्या? तो गुड्स और सर्विसेज लगती है। मुझे बताओ gst आने के बाद अब गुड्स हो या सर्विस हो, आप पे कौन सा टैक्स लग के आएगा? gst. अज्यूम करते हैं सब इसमें इंट्रास्टेट है, सब इसमें क्या इंट्रा। तो अगर आपने मैन्युफैक्चर, ये मैन्युफैक्चर ने सप्लायर से गुड्स खरीदा, तो अब एक्साइज और वैट लग के आएगा या सीजीएसटी और एसजीएसटी लग के आएगा? सीजीएसटी और एसजीएसटी। चलो तो अब यहां पे ले लेते हैं। ओके, लिखो यहां पे वैल्यू, वैल्यू 1 लाख और gst रेट अज्यूम 18%, वैल्यू 1 लाख, तो CGST at the rate 9% कितना हुआ? 9000, और एसजीएसटी एट द रेट 9% कितना हुआ? 9000। टोटल आप करो, ये आपका इनवॉइस आया, इमेजिन द इनवॉइस। अरे समझा है नहीं समझा? और ये इनवॉइस जो है वो गुड्स का है, वो गुड्स का है, ठीक है, जिसमें सीजीएसटी एसजीएसटी लग के आया, इंट्रा है, और गुड्स का है और इंट्रा है। चलो अच्छा, इसको अभी हम डिस्कशन के लिए कहेंगे इनपुट्स। हमने क्या खरीदे? इनपुट्स। क्लियर? हाँ। अब मैं अपने बिजनेस चलाने के लिए सर्विस भी खरीद रहा हूं, जैसे यहां पे job work service, repair maintenance service, जो भी मेरे बिजनेस के लिए सर्विस लगने वाली है, एडवर्टाइजमेंट सर्विस वगैरह, ओके, इन द बिजनेस। तो मैं अगर सर्विस खरीद रहा हूं तो ऐसे केस में यहां पे सो, उसको मैं नाम दूंगा इनपुट सर्विस। क्या नाम दे रहा हूं?
हाँ, इनपुट सर्विस जो मैं परचेस कर रहा हूं, इनपुट सर्विस समझ लो इसकी वैल्यू है, इसकी वैल्यू है समझ लो फिफ्टी थाउजेंड। अगर मैं फिफ्टी थाउजेंड में खरीद रहा हूं और अभी gst आने के बाद इसके ऊपर कौन सा टैक्स लगेगा? CGST at the rate nine percent और SGST at the rate nine percent, कितना हुआ? Four thousand five hundred, four thousand five hundred, total कर लो आप, ठीक है। तो मैंने वैसे तो मैं बहुत सारी खरीदता हूँ, लेकिन जस्ट मैं आपको बता रहा हूँ कि एक एग्जाम्पल लेके कि भाई मैन्युफैक्चर होगा तो बहुत सारे इनपुट्स हो गए, बहुत सारे इनपुट सर्विसेज हो गए। अभी एक एक लेते हैं, फिर बहुत सारी लेते हैं, फिर देखेंगे वन टू वन, अरे है ना, स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते हैं। तो अब यहाँ पे मुझे ये बता, अब वो गुड्स बना रहा है, गुड्स बना के बेच रहा है कस्टमर को, सेल हो रही है उसकी, सेल हो रही है जिसकी वैल्यू उसने यहाँ रखी है, सेल्स की वैल्यू जो रखी है उसने, वैल्यू है थ्री लैक्स, वैल्यू है थ्री लैक्स। अच्छा, अभी वो सेल करेगा, एक्साइज वैट वगैरह लगाएगा कि सीजीएसटी एसजीएसटी लगाएगा? सीजीएसटी एसजीएसटी, समझ में आया? तो अब लगाएगा CGST at the rate nine percent और एसजीएसटी एट द रेट क्या नाइन परसेंट। कितना आ रहा है? एक मिनट, अमाउंट कितनी है? Twenty seven thousand. Okay, come on come on, twenty seven thousand. अब मुझे ये बताओ, पढ़कर बताना, तुम्हारे इनपुट टैक्स कौन से है? अच्छा, किस पे किस पे लगे आपके इनपुट टैक्स? इनपुट टैक्स जो लगे, एक इनपुट पे लगा और दूसरा इनपुट सर्विसेज। चलिए, आपने गुड्स खरीदा और गुड्स बना के बेचा, आपने सर्विस खरीदी और सर्विस गुड्स बनाने के लिए यूज की। तो मुझे ये बताओ, जब gst बड़ा सिस्टम बना रहे हो जिसमें ये ऑब्जेक्ट है to avoid complete cascading effect and one of the dream project of the government, अरे है ना, इसमें आपसे सवाल पूछूँगा और सभी स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर से पूछना चाहूँगा कि मैं आउटपुट गुड्स, क्योंकि आउटपुट गुड्स है मेरा, तो आउटपुट गुड्स में ओनली इनपुट गुड्स का ही क्रेडिट दूँ या सर्विस का भी दूँ? सभी स्टेट रेडी है क्या? हमने सर्विसेज की भी देने चाहिए? क्यों क्यों?
मैं सभी स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर से पूछना चाहूँगा, क्योंकि हम मिलकर लॉ बना रहे हैं, हमें यूनानिमस रिजोल्यूशन से चलना है। अरे आया ना, तो अगर ये बताओ कि हमने इनपुट सर्विस के भी क्रेडिट देने चाहिए क्या? यस, देने चाहिए। क्यों नहीं? अगर नहीं दिए तो it leads to cascading effect. समझ में आया क्या? तो ये डिसीजन लिया गया कि यस ओके, एक मैन्युफैक्चरर जो गुड्स बना के बेचता है तो उसको गुड्स के तो क्रेडिट मिलेंगे ही मिलेंगे, साथ साथ में उसे इनपुट सर्विस के भी क्रेडिट मिलेंगे, दोनों के क्रेडिट मिलेंगे। यस और no? So that we can bring this our dream project of gst where we are trying to avoid complete क्या cascading effect, complete avoidance of cascading effect. I hope you understood. Okay, तो दोस्तों ओके, आपके यूनानिमस रिजोल्यूशन से मैं ये डिसीजन लेना चाहूँगा कि इनपुट सर्विस के भी क्रेडिट दिए जाएँगे। ओके, तो ऐसे केस में यहां मुझे ये बताओ, दो मिनट, तो अब हम स्टेटमेंट बनाएँगे इसका। अब पता है कि अभी तक हमने वैट स्टेटमेंट बनाया था, अब मैं आपको सिखा रहा हूं gst के कॉन्टेक्स्ट में स्टेटमेंट कैसे बनेगा। अरे यस और नो? तो अब अगर हम साइड में स्टेटमेंट बनाएँगे, statement of net gst payable, statement of net gst payable, one gst payable. Very good, online भी स्टूडेंट बहुत अच्छा जवाब दे रहे हैं। ओके, तो यहाँ पे तो अब हमारा नेट gst पेएबल, इसमें लिखो पर्टिकुलर। अच्छा, आउटपुट में एक ही टैक्स है या दो टैक्स है? दो टैक्स। कौन से दो है? सीजीएसटी एंड एसजीएसटी। तो पर्टिकुलर्स सीजीएसटी, पर्टिकुलर्स सीजीएसटी और क्या बेटा एसजीएसटी, सीजीएसटी एंड एसजीएसटी। तो लिखो आउटपुट टैक्स, आउटपुट टैक्स बताओ आपका आउटपुट टैक्स सीजीएसटी कितना है? 27,000 और एसजीएसटी कितना है? 27,000, 27,000, 27,000। डन। लेस क्या? आईटीसी। आईटीसी के अंडर में लिखना पहला इनपुट्स, इनपुट्स और दूसरा क्या? इनपुट सर्विसेज। क्या दोनों के क्रेडिट अलाउड है? इनपुट का सीजीएसटी कितना है? 9,000। ये ब्रैकेट में लिखो, क्यों ब्रैकेट में लिखो? क्योंकि लेस है, लेस करना है। और एसजीएसटी का भी कितना है? 9,000, ये भी ब्रैकेट में लिखो।
और इनपुट सर्विसेज का 4500, 4500। Net gst payable, net payable बताओ कितना सी gst क्या हो गया? What happened? 13,500 और इधर क्या 13,500। डन। ये आपको नेट गवर्नमेंट को देना पड़ेगा। अब मैं, मैं अब फिर से रिपीट नहीं करूंगा क्रेडिट क्यों मिलता है। जिसको नहीं यहाँ पे मन नहीं, उसको सिस्टम समझने में कोई बड़ी बात नहीं, बच्चा भी समझ जाएगा ये, बस उसका मन नहीं मान रहा होगा, मन नहीं मान रहा होगा तो मना लेना भाई, ठीक है, मना लेना। ये तो किसके लिए हुआ? मैन्युफैक्चरर, ट्रेडर, सॉरी, हम लेते हैं अब किसके लिए? सर्विस प्रोवाइडर। मुझे बताओ अब मैकेनिज्म में मैन्युफैक्चर का मैकेनिज्म अलग, सर्विस प्रोवाइडर का मैकेनिज्म अलग, ऐसा रहेगा या सब सेम रहेगा? सब सेम रहेंगे। ओके, तो सर्विस प्रोवाइडर और ट्रेडर ये हम देखेंगे ब्रेक के बाद। चलो 10 मिनट का ब्रेक ले लो, 10 मिनट में आ जाओ फटाफट। ओके, फिर देखते हैं। हाँ हाँ, कॉन्डोनेशन ऑफ डिले 5 मिनट्स।
काय आणायचं आहे? ते पैसे आणू का?
नहीं तो
खाली होता.
याच्यात आहे पहिल्या, पहिल्या चेन मध्ये बघ।
सर आपने वो एटीएम वाला जो बोला था उसके अंदर जो से, सर्विस मिल रहा है उसके ऊपर सेंटर लेंगे और गुड्स के ऊपर स्टेट लेंगे ना?
नहीं, उसके ऊपर फिर बाद में सुप्रीम ने कहा कि entire contract is of service.
नहीं, बट अगर जो पहले वाला था तो गुड्स के हिसाब से कौन लेता था? सेंटर लेता था क्या?
नहीं, पूरे इस पे सर्विस टैक्स लिया गया, सर्विस टैक्स।
पूरे इस पे सर्विस टैक्स है ना पहले। वापस हा, आणलंय, आणलं सर.
गरम पाणी का नाही आणलं याच्यात टाकलं? थांब,
तो अपन ने अभी, अ, बेचते समय अपने को यानी अपन ने खरीदा सी gst एस gst से और बेचते समय आई gst, तो सर उसमें एस gst तो अपने मतलब
अभी आई gst बीच में मतलब वो मैं लाऊंगा।
खूप गरम आहे. काढू का सर कुठं?
एवढं गरम का है? हाँ
हे टाकू सर?
बस
सर इथं ऑफिसमध्ये आहे ना सर इथं.
तिथं उभा राहा कुछ. Good morning.
चलिए, तो जो ऑनलाइन स्टूडेंट कनेक्टेड है वो अपने डाउट्स पूछो, जो ऐप में यूट्यूब पे कनेक्टेड है वो अपने डाउट्स पूछो। जो भी आपके क्वेश्चन साइन इन से रिलेटेड है या फिर नोट से रिलेटेड है वो आप दस बज के चालीस मिनट पे यहाँ अपने सवाल पूछिएगा, मतलब आपका ऑर्डर आईडी और आपका प्रिफरेबल टाइम। मेरी टीम कनेक्टेड रहेगी। ओके ज्ञानेंद्र, जो ऐप में कनेक्टेड है, आ, ए राजेश रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर। चलिए बेटा हमारे डिस्कशन पे आ जाते हैं। नहीं नहीं अभी ऑर्डर आईडी मत दो, वेस्ट हो जाएगा, मेरे को पास लिखने के लिए कुछ नहीं है। आखिरी में अपने ऑर्डर आईडी दीजिएगा, आखिरी के 10-20 मिनट में अपने ऑर्डर आईडी दीजिएगा। यस यस भेज देता हूँ। नहीं नहीं मैं भेज दूंगा, जो भी मैं लिखता हूँ उसका बुक्स बना के भेज दूंगा। सर इनपुट क्रेडिट तो 10,000 ही मिलता है, तो फिर क्रेडिट 12,000 का क्यों दिखते हैं? क्रेडिट कहाँ लिखते हैं 12,000 का? हमने उसमें आ, एक चीज समझ लो, जो परचेस पे टैक्स है उतना ही क्रेडिट रहेगा। बराबर देखो स्टेटमेंट बेटा, अपर्णा स्टेटमेंट जो भी बना है बराबर देखो, जो आप परचेस करते हो उतना ही टैक्स क्रेडिट मिलता है। अगर होलसेलर का परचेस में 12,000 gst होगा तो 12,000 रहेगा। वॉइसेस क्लियर है ना? नहीं बेटा, दो वॉइसेस कैसे आएगी? हेलो, नहीं तो यूट्यूब वाले चिल्लाएंगे। नहीं नहीं, जो एक्टिवेशन टेक्निकल बुक्स के क्वेश्चन अभी मत पूछना, लास्ट के 20 मिनट्स। लास्ट में 50% का क्रेडिट कैसे मिलेगा? सीजीएसटी का क्रेडिट सीजीएसटी में और एसजीएसटी का क्रेडिट एसजीएसटी में।
सर इनवॉइस मेथड और वैल्यू मेथड में डिफरेंस समझ में नहीं आया, जाने दो बिलाल। एडिशन मेथड मतलब जितना तुमने ऐड किया उस पे टैक्स, इनवॉइस मतलब output tax minus input tax. अभी आपको इनवॉइस मेथड फॉलो करना है, आपका output tax minus input tax method follow करना है स्ट्रिक्टली, यही समझो बस। मैन्युफैक्चरिंग के केस में रॉ मटेरियल का इनपुट मिलता है, रॉ मटेरियल अदर इनपुट्स आपको मिलते हैं। ब्रेक रोज 10 मिनट का होगा, इसलिए हमारी क्लास वैसे 8:30 टू 11 थी, मैंने 8 टू 11 किया जिसमें 10 मिनट का ब्रेक किया है, ठीक है। चले अब आईटीसी के क्वेश्चंस अगर हो गए तो मैं आपको एश्योर करता हूं धीरे धीरे सारे क्वेश्चंस आपको समझ में आ जाएंगे। ओके, कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ने दो, धीरे धीरे सब समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। पहला एग्जाम्पल हमने किसका लिया बेटा? मैन्युफैक्चरर का। अब यहां एग्जाम्पल लेते हैं ट्रेडर का, यहां एग्जाम्पल लेते हैं सॉरी सर्विस प्रोवाइडर। चलो आप बनाओ सर्विस प्रोवाइडर vsmartacademy, जिसने कैमरा खरीदा, बेंचेस खरीदे, कैमरे खरीदा और बेंचेस खरीदे, या बहुत सारे गुड्स खरीदे होंगे, इवन सर्विसेज भी खरीदी, एडिटिंग, एडवर्टाइजमेंट, इंटरनेट, फैकल्टी वगैरह सर्विसेज भी खरीदी और आउटपुट दिया। आउटपुट आपको दिया जा रहा है क्या? सर्विस। तो चलिए अब ये जो है जो हमने परचेस किया इसे हम नाम देंगे इनपुट। क्या नाम देंगे? इनपुट। तो ये हमारा इनपुट हुआ, डोंट टॉक इन बिटवीन, ये हमारा इनपुट हुआ, ठीक है। इसका इनवॉइस, इसका टैक्स इनवॉइस, ठीक है। अब इसमें वैल्यू मैं लिख के दे देता हूं आपको। वैल्यू यहां पे 1,50,000, gst रेट आपको लेना है 18%, कैलकुलेट करना है आपको, मैं कुछ नहीं करने वाला हूं। तो सर्विस लिया one lakh fifty thousand, sorry goods लिया 1,50,000 का। ये इंट्रा है बेटा, क्या है बेटा ये? तो बिल को आप कंप्लीट करो, इस बिल को आप कंप्लीट करो, डन। सर्विस लिया और इनपुट सर्विस की वैल्यू है, इनपुट सर्विस की वैल्यू है यहां पे हम्म, वाड़ेकर अथर्व, फिर से बेटा तू पढ़, कल मैं रिवाइज करवा दूंगा तुझे जो कॉन्सेप्ट है उसके ऊपर, आज पढ़ वो, ठीक है। Entire burden is on ultimate consumer. Now value जो है यहाँ 70,000 ले लो और उसके बेस पे सीजीएसटी एसजीएसटी निकालो, और यहाँ आपके आउटपुट सर्विस की वैल्यू ले लो, यहाँ आपका इनवॉइस बन रहा है। अच्छा, ये जो मैं आपको जो सर्विस दे रहा हूँ वो मेरा इनपुट है या आउटपुट है? हाँ, वो मेरा आउटपुट सर्विस है जिसकी वैल्यू 2 लैक्स है। चलिए gst निकालो और साइड में स्टेटमेंट बनाओ। gst निकालो, साइड में स्टेटमेंट बनाओ फटाफट। हाँ हाँ हाँ, सॉरी सॉरी सॉरी, आउटपुट की वैल्यू 2,50,000 ले लेना, रहने दो, 2 लाख से रहने दो, चलो 2 लाख कैरी फॉरवर्ड करेंगे, एक कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे, क्या आईटीसी कैरी फॉरवर्ड। हाँ मजा आएगा, चलो गलती से भी मजा आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे लॉस में बेचा, लॉस में बेचा, ठीक है, तो उसका वो कॉन्सेप्ट तैयार हो जाएगी कि लॉस में बेचा तो क्या होगा, ठीक है। तो अब ऐसे केस में यहां लिखो calculation of, calculation of net GST payable, हाँ, पर्टिकुलर्स, पर्टिकुलर्स CGST, SGST। Particulars में आउटपुट टैक्स कितना है? 18,000, 18,000। लेस क्या बेटा? आईटीसी। मैं जैसा लिख रहा हूं वैसा लिखना। लेस क्या? आईटीसी। ठीक है, पहले किसका? इनपुट का, और दूसरा किसका? इनपुट सर्विस का। ठीक है, इनपुट का आईटीसी कितना है मेरे पास? 13,500, 13,500। अच्छा, अब देखो एक नया कॉन्सेप्ट समझाता हूँ। 13,500, 13,500 क्लियर। इनपुट सर्विस का मेरे पास कितना है? 6,000। मुझे जरूरत कितनी है? मुझे जरूरत कितनी है? जरूरत है मुझे 18 माइनस 13,500, 4,500 की जरूरत है मुझे। मेरे पास एक्सेस क्रेडिट है, तो अभी जितनी जरूरत है उतना यूज करता हूं। यस और नो? तो यहाँ 4,500, 4,500 जितनी जरूरत है उतनी यूज करता हूं। यस और नो? ठीक है। और इसके बाद में अच्छा, नेट कितना पेएबल आया? नेट पेएबल नील, नील आया ना, नेट पेएबल नील आया। अब आएगा वैट कैरी फॉरवर्ड, नहीं वैट नहीं, gst क्रेडिट कैरी फॉरवर्ड यानी आईटीसी कैरी फॉरवर्ड। अरे आया ना, तो नीचे लिखो रेड पेन से आईटीसी कैरी फॉरवर्ड। बताओ कितना आएगा कैरी फॉरवर्ड? 1800, 1800। ये समझा क्या आपको? हाँ। अच्छा, कैरी फॉरवर्ड मतलब क्या? मतलब, मतलब हमारा टैक्स मंथली पेएबल है। अरे आया ना, अब समझ लो बैलेंस बच गया तो हम नेक्स्ट मंथ में इसको कंटिन्यू कर लेंगे, यूज कर लेंगे। नेक्स्ट मंथ में ओपनिंग बैलेंस बन जाएगा। समझ में आया क्या? नेक्स्ट मंथ में ये ओपनिंग बैलेंस बन, हो सकता है इसके ऊपर आपके डाउट हो, रुक जाना, सारे डाउट्स मैं धीरे धीरे क्लियर करूंगा। डन, ओके। तो आपका आईटीसी कैरी फॉरवर्ड जाएगा। डन। ये एक प्रॉब्लम है। अब ये प्रॉब्लम आपको यहां पे ट्रेडर, ठीक है, ट्रेडर के लिए मैं वैल्यू दे देता हूं। ट्रेडर मतलब क्या?
वो परचेस कर रहा है, सेल कर रहा है, ठीक है, परचेस कर रहा है। आज परचेस भी किया तो क्या लगेगा? सीजीएसटी और एसजीएसटी। आज वो एक्साइज वैट का ल-, यही नहीं है, आज एक ही टैक्स लगता है और वो लगता है सीजीएसटी और एसजीएसटी। Is it clear? Okay, तो चलो मेरे साथ लिखते जाओ। ये आपका इनपुट हुआ, या इनपुट का मतलब रॉ मटेरियल मत समझना, इनपुट का मतलब परचेसेस। आई रिपीट, सभी ध्यान दो, सभी ध्यान दो। इनपुट का मतलब रॉ मटेरियल नहीं, इनपुट का मतलब परचेसेस। Is it clear? ठीक है, तो आपकी इनवॉइस, परचेस का इनवॉइस वैल्यू ले लो यहाँ पे, ओके, सिक्सटी थाउजेंड, सिक्सटी थाउजेंड, उसके ऊपर एटीन परसेंट का सीजीएसटी एसजीएसटी निकाल लो आपके परचेसेस का। हम्म, five thousand four hundred, five thousand four hundred, ठीक है। चलो, क्या एक ट्रेडर सर्विसेज भी लेता है? हाँ लेता है ना भाई, उसको भी सिक्योरिटी गार्ड सर्विस लगती है, उसको भी सर्विसिंग लगती है, उसको भी ट्रेडर लेगा, नंबर ऑफ ऑडिटिंग लगता है, एडवर्टाइजमेंट लगता है, इंटरनेट लगता है, सॉफ्टवेयर सर्विस लगती है, अरे हाँ है ना, तो वो भी सर्विस लेगा जिसका नाम होगा क्या? इनपुट। वो भी सर्विस लेगा जिसकी वैल्यू ले लो यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड और एटीन परसेंट के हिसाब से सीजीएसटी और एसजीएसटी निकाल लो, नाइन परसेंट ईच। हम्म, eighteen hundred, eighteen hundred, done, eighteen hundred, eighteen hundred हो गया। आउटपुट ले लो उसका, जो उसने माल खरीदा वो बेच रहा है, ओके, माल खरीदा वो बेच रहा है, तो ऐसे केस में वैल्यू समझ लो यहाँ पे जा रही है, अ, हाँ, टू लैक्स ट्वेंटी थाउजेंड, CGST SGST निकाल लो, ठीक है।
अब आपका स्टेटमेंट बना लो। अच्छा ट्रेडर देखो अब gst के क्रेडिट सबको है, one nation one tax one market, ठीक है। स्टेटमेंट बना लो, statement of net gst payable, net gst payable, particular CGST SGST. Exam में ऐसे क्वेश्चन आएगी क्या सर? ये तो शुरुआत है, पिक्चर तो अभी बाकी है। चलो निकाल लिया नेट gst. राजेश नाही झालं ते स्क्रीन बराबर ऍडजस्ट करू नंतर करू। हम्म, one thousand, twelve thousand six payable आ रहा है ना, कैरी फॉरवर्ड आ रहा है कि पेएबल आ रहा है? पेएबल आ रहा है। नेट gst पेएबल आंसर आएगा आपका payable twelve thousand six hundred, twelve thousand six hundred. Done. Total liability वो CGST प्लस एस, SGST। चलिए यहां तक क्लियर। तो अगर मैं आपको कहूं concept and principle of VAT बनाओ, सभी स्टेट के फाइनेंस मिनिस्टर को मैं ये रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि जो भी डिस्कशन हमने अभी लास्ट टू आवर्स में किया, इस पे हमें कुछ वैट के कॉन्सेप्ट और प्रिंसिपल्स, किस प्रिंसिपल्स पे इंडिया में वैट लाना, सॉरी gst लाना है, ओके, तो क्या आप प्रिंसिपल बता पाओगे किस प्रिंसिपल पे ला, लाना है? अरे गुड्स एंड सर्विसेज पे एक ही टैक्स आएगा, चलो पहला प्रिंसिपल। ओके, दूसरी सबसे पहले बताओ क्या gst हमें ओरिजिन बेस रखना है या डेस्टिनेशन बेस रखना है? gst हमें डेस्टिनेशन, तो पहला प्रिंसिपल है gst इज क्या? डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स। लिखो फर्स्ट प्रिंसिपल, वहां खेलना मत, जगह उतनी है, ठीक है। जी पहला प्रिंसिपल लिखो, gst is based on, gst is based on destination based tax.
चलो, so it is based on destination base क्या टैक्स। अच्छा, gst हमें, अ, विदाउट क्रेडिट रखना है तो क्रेडिट विथ क्रेडिट रखना है, विथ क्रेडिट रखना है तो लिखो again second point, it is a broad base value added tax. Second principle, it is a broad base, it is a broad base value added tax. Exam के लिए important question, explain the principles of gst. समझ में आ सकता है। Broad base value added tax. Third, gst का पेमेंट गवर्नमेंट को कौन करेगा? हाँ, supplier and burden pass on. समझ में आया क्या? तो थर्ड लिखो, gst is technically paid by, third लिखो, gst is technically paid by supplier, but it is actually, but it is actually borne by consumer, but it is actually borne by consumer. Hmm, gst हमें सिर्फ पहले स्टेज पे कलेक्ट करना है या मल्टीपल स्टेज पे रखना है? क्योंकि हर स्टेज पे वैल्यू एडिशन है। अरे है ना, तो लिखो next, gst is collected at multiple stages of production. gst is collected at multiple stages of production and distribution of goods and distribution of goods and services in which taxes paid on inputs, in which taxes paid on inputs are allowed as a set of, are allowed as a set of against taxes payable on outputs, against taxes payable on outputs.
समझ में आया? हर स्टेज पे इनपुट का सेट ऑफ मिलेगा अगेंस्ट क्या? आउटपुट टैक्स। ना फिफ्थ, gst ये पर्सनल टैक्स है या बिजनेस टैक्स है? gst. तो सभी स्टेट के फाइनेंस मिनिस्टर को मैं ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि हम gst लॉ जब बनाएँगे तो बिजनेस को ध्यान में रखते हुए बनाएँगे, क्योंकि हमें कोई पर्सनल एक्टिविटी पे टैक्स लगाना नहीं है। लेट्स एग्जाम्पल, ओके, मैं सबका ध्यान चाहूँगा, सभी फाइनेंस मिनिस्टर देखे। लेट्स एग्जाम्पल, किसी ने अगर अपना पर्सनल मोबाइल बेचा तो उसके, ठीक है, उसने भी बेचा है, सेल तो उसने भी किया है, पर उसका बिजनेस करने का कोई इंटेंशन नहीं है, तो ऐसे इस पे टैक्स नहीं आना चाहिए। आपको क्या लगता है? जिसका बिजनेस का इंटेंशन है उस पर ही टैक्स आना चाहिए। सो, इस इंटेंशन को ध्यान में रखते हुए हम पूरा हमारा gst का लॉ बनाएँगे। और आगे केसेस आएगी कि आपने पर्सनल गुड्स बेचा, आपने घर की रद्दी बेची, अरे है ना, तो ऐसे केस में gst आएगा या नहीं आएगा? ब्रॉड सेंस में तो नहीं, डिटेल डिस्कशन आगे होगा। लिखो, GST is a tax on consumption of, GST is a tax on consumption of product or services from business sources, from business sources, underline the word business sources, and not on personal activities, and not on personal activities, not on personal activities. ठीक है, और क्या बताओ पूरी चेन में आईटीसी के क्रेडिट कंटिन्यू रहेंगे? Yes. Last, under GST, under GST input tax credit is provided, is provided throughout the value chain, throughout the value chain. जब तक गुड्स अल्टीमेट कंज्यूमर तक नहीं जाता है तब तक सबको क्रेडिट्स अवेलेबल हो गए एंड बर्डन पास ऑन। ठीक है, कोई टैक्स बेयर नहीं करेगा। उसने purchase plus net total pass on, purchase plus net total pass on. ये समझा क्या? परचेस मतलब परचेसेस पे जो टैक्स दिया और नेट गवर्नमेंट को दिया और वो बर्डन पास ऑन। ठीक है, जो बिल में कस्टमर से कलेक्ट हो जाता है। अब मुझे ये बताइए, यहाँ पे अगर मैं कह रहा हूं कि gst को बिजनेस को ध्यान में रखते हुए बनाना चाहिए, तो मैं अगर कोई गुड्स मैंने पर्सनल पर्पस के लिए खरीदा, आई रिपीट, किसके लिए? पर्स, समझ लो इस क्लास में, इस क्लास में मुझे एसी की जरूरत है, तो मैंने ओके यहाँ पे 10 एसी खरीदे, उसमें से एक एसी सोचा घर के लिए खरीद लूं क्योंकि बल्क में, बल्क डील में मिल रहा है, तो वैसे 10 की जरूरत है, मैंने सोचा 11 खरीद लेते हैं क्योंकि बल्क डील में है। तो मुझे ये बताओ, जो एक एसी मैंने घर के लिए पर्सनल के लिए खरीदा, क्या उसके क्रेडिट्स आपको मिलने चाहिए? नहीं मिलने चाहिए, क्योंकि ये, क्योंकि पूरा लॉ बिजनेस को ध्यान में रखते हुए बनाया जा रहा है। इसलिए आप जब पर्सनल पर्पस के लिए लेते हो तो आपको क्रेडिट नहीं मिलने चाहिए। जब मैं क्लास यहाँ पे स्टार्ट करता हूँ तो कुछ आते हैं, पेरेंट्स आते हैं, स्टूडेंट्स आते हैं कि सर हमारे यहाँ बिजनेस है और मेरे क्लास, हमने क्लास लगाया है, तो क्या मैं इसका आप बिल हमारे बिजनेस के नाम पे दे सकते हो क्या? लीगली देखा जाए तो नहीं, क्योंकि ये आप पर्सनल पर्पस के लिए ले रहे हो, बिजनेस पर्पस के लिए नहीं। हाँ, फिर आप, आप, आप हो, अरे पर सर मैं पढ़ूँगा तो पापा को हेल्प करूँगा, अल्टीमेटली बिजनेस के लिए जाएगा ना। अरे है ना, अल्टीमेटली बिजनेस के लिए जाएगा ना। देखो भाई, ऐसा मत करना, मैं उसे प्यार करता हूं और वो उसे प्यार करती है, मतलब मैं उसे प्यार करता हूं, ऐसा नहीं होता है। समझ रहा है? ऐसा नहीं होता है। ओके, कनेक्शन डायरेक्ट होना चाहिए। समझ आया क्या? तो इन सिंपल वर्ड, यहाँ पे ऐसा नहीं कि मैं पढ़ूँगा फिर बड़ा बच्चा पापा का अच्छा बच्चा बनूँगा फिर उनके अल्टीमेटली बिजनेस में हेल्प करूँगा, ऐसा नहीं। आज अभी तो आप पर्सनल पर्पस के लिए ले रहे हो, इसलिए लीगली देखा जाए तो उसके क्रेडिट्स नहीं मिलते क्योंकि ये कोई बिजनेस के लिए यूज नहीं हो रहा है। आप जो मेरे पास क्लास कर रहे हो, ये समझा नहीं समझा? तो ये था यहाँ पे एक थ्योरेटिकल क्वेश्चन एग्जाम में 2 या 3 मार्क के लिए पूछा जा सकता है। एक्सप्लेन द प्रिंसिपल्स ऑफ क्या? gst. तो चलो एक बार मेरे साथ रिवाइज कर लो, मेन मेन बुलेट पॉइंट पे हाईलाइट करना आप। ओके, इससे आपको पॉइंट्स याद आने चाहिए। पहला क्या? वैल्यू एडेड टैक्स, दूसरा डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स, तीसरा सप्लायर, पेड बाय क्या? सप्लायर, इसको हाईलाइट करो, पेड बाय सप्लायर। फिर नेक्स्ट क्या? मल्टीपल स्टेजेस। बस बस पॉइंट्स याद करो, फिर उसको थोड़ा जोड़ जाड़ के लिख सकते हैं। अरे हाँ है ना। और आप डेफिनेटली जोड़ जाड़ का मतलब यहाँ पे कुछ भी मत लिखना, मैंने इतना अच्छा पढ़ाया हुआ है आपको, थोड़ा ऐसा लिखो कि समझे, यस और नो। उसके बाद में बिजनेस टैक्स, यहाँ तो आपने एक लाइन भी लिख दिया, इट्स अ बिजनेस टैक्स, इनफ। समझ में आया क्या? एंड लास्ट क्या? Input tax credit available in entire value chain, that's all. तो ये था प्रिंसिपल्स ऑफ क्या? gst. अब यहाँ पे यस, हाँ हाँ, कैरी फॉरवर्ड रुक जाओ, कैरी फॉरवर्ड पे आगे एक, एक घंटे का डिस्कशन है। कैरी फॉरवर्ड पे रुक जाओ, कंट्रोल कंट्रोल कंट्रोल, ठीक है। आईटीसी कैरी फॉरवर्ड पे रुक जा, एक घंटे का डिस्कशन है आगे, ठीक है। अभी सिर्फ क्या कंट्रोल। हाँ, हम ITC is value added tax. अब लोग क्या समझते हैं, हाँ ये वाला पॉइंट मैं फिर से समझा देता हूं। आईटीसी नहीं, GST is value added tax. Value added tax actually ये सेल्स टैक्स नहीं है, ये एक सिस्टम है। ये सेल्स टैक्स हमने उसका नाम रख दिया, हमने सेल्स टैक्स को नाम रख दिया VAT. Actually value added tax is a system which is used in the world. The object of this system is to tax only on value addition. अरे समझा क्या? Value addition. You can use this system in excise, you can use this system in GST, you can use this system in sales tax, you can use this system in stamp duty, you can use this system anywhere where object is to tax only on value addition. So GST's object also tax only on value addition. So hence it is in broad sense called as value added tax. अरे ये समझा नहीं समझा? नहीं तो लोग कुछ स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाएंगे, अरे सर ये फिर gst का सेल्स टैक्स हुआ क्या? नहीं नहीं नहीं, वैल्यू एडेड टैक्स एक सिस्टम है। अरे है ना, ओके। और वो सिस्टम पर हमारा gst आधारित है, जिसको ऑब्जेक्ट है tax only on value addition. I hope you understood, ठीक है। नाउ ये था रिगार्डिंग टू हमारा बेनिफिट्स ऑफ gst. अब नेक्स्ट हाफ आवर मैं जो पढ़ाने जा रहा हूं, I need your 110% attention. और अगर कोई स्टूडेंट 60% कन्विंस है तो बस उतना मुझे चाहिए। कोई 100 हो जाए तो अच्छी बात, पर 60 हो जाए तो कल मैं जब रिवाइज कराऊंगा तो वो 100 हो जाएगा, मेरी गारंटी है। अरे ये सुनो, कल जब हम एग्जाम्पल्स लेंगे तो 100 हो जाएगा, मेरी गारंटी है। Are you ready? सभी थॉट्स दिमाग से निकाल दो, आपके साथ आज जो भी होगा बहुत अच्छा होगा, ठीक है। सर होना क्या है, यहीं बैठना है, <laughs> ठीक है, और सुबह से शाम तक बड़बड़ सुनना है। चलिए, तो जहां तक देखा जाए, हाँ, <clears throat> अब सवाल क्या आता है, एक बहुत बड़ा डिस्ट्रीब्यूटर है मशीन का, ठीक है, मशीन खरीदता है, मशीन भी महँगी मशीन होती है, लगभग 20 करोड़ की मशीन है उसकी, एक ही मशीन। मशीन खरीदता है, मशीन बेचता है। ऑनलाइन भी सभी सुने, ओके। यहाँ पे कोई सवाल इन बिटवीन, कोई टाइम पास नहीं करेगा, मोना शोना कुछ नहीं लिखेगा, ठीक है। तो यहाँ इधर ध्यान दे। अब ये मशीन खरीदा जिसकी वैल्यू 50 करोड़ की है। अच्छा, खरीदते वक्त क्या लग के आया होगा उसको? सीजीएसटी, एसजीएसटी। सर एक तो एग्जांपल आईजीएसटी का लो, नहीं अभी मैं आईजीएसटी का फ्लेवर ऐड ही नहीं करूँगा, अभी मैं सिर्फ किस पे बात करूँगा, सी हम कल फ्लेवर ऐड करेंगे क्या, आईजीएसटी, और फिर देखेंगे gst दिखता कैसे, ठीक है। एक मशीन खरीद रहा है, सीजीएसटी एट द रेट क्या 9% और एसजीएसटी एट द रेट 9, निकालो कितना, 4.5, अरे बोलो 4.5 सीआर, 4.5 सीआर, ठीक है। ये आपकी परचेस हुई। ये बंदा एक ही मशीन खरीदता है और एक ही मशीन बेचता है, मशीन खरीदी और वो ही बेची, तो अब यहाँ पे वैल्यू उसने बेचा 60 करोड़ में, ठीक है। अब हम 60 करोड़ में बेचा तो CGST 9%, SGST 9%, assume rate 18%, तो 5.4 सीआर, 5.4 सीआर, ये बना उसका output tax minus input tax credit, net government and entire burden pass on. Pass on मतलब कस्टमर से ले लेगा वो बिल में, अरे है ना। चलो अब मुझे ये बताओ, यहाँ पे एक बार फिर से, क्या मेरे आउटपुट टैक्स में मैं इस मशीन पे पे किया, पे किया हुआ इनपुट का क्रेडिट मैं ले सकता हूँ, हाँ या ना? ले सकता हूं, हाँ। अब एग्जाम्पल नंबर 2 बहुत इंपॉर्टेंट। मैंने दो मशीन खरीदी, एक टाइप की ही, एक ही टाइप की दो मशीन्स खरीदी। अब बड़ा आदमी हो गया हो, पहले पैसा नहीं रहता था तो एक ही मशीन खरीदने का पैसा था, अरे है ना। अब मेरा बिजनेस बढ़ गया है, अब मैं बड़ा आदमी हो गया हूं, अब मैं दो दो मशीन स्टॉक में रख सकता हूं, ठीक है। अब भाई एक मशीन कितने की थी? 50 करोड़ की, तो दो मशीन 100 करोड़ की हो गई। उसके ऊपर CGST 9 CR, SGST 9 CR, 118 करोड़ का पैसा लगाया मैंने बिजनेस में, अरे है ना। अब उसमें से ये महीने में, पूरे महीने में एक ही कस्टमर आया एक मशीन का।
अरे है ना। So in the month of April up to thirtieth April समझ लो, one machine sold, one machine sold और वन मशीन इन स्टॉक। और ये मशीन का प्राइजेस बढ़ गया, लोगों में फेमस हो गई। ये मशीन मैंने पहले तो मैं ये साठ करोड़ में बेचता था, अब ओके लोगों में डिमांड बढ़ी तो अब मैं अस्सी करोड़ में बेचता हूं एक ही मशीन। समझ में आ रहा है? तो सेल प्राइस मैंने बढ़ा दी और मेरी मशीन ओनली वन मशीन अस्सी सीआर की सेल हुई, जिसके ऊपर सीजीएसटी और क्या एसजीएसटी निकालो सेवन पॉइंट टू सीआर और सेवन पॉइंट टू सीआर। भाई साहब मेरा पहला सवाल, एक मशीन स्टॉक में पड़ी है, ये जो आपके पास क्रेडिट है सीजीएसटी और किसका एसजीएसटी, ये दो मशीन का है। बिल एक ही आया होगा पर एक बिल एक ही आया, अरे आया ना, पर लिख के आई थी दो मशीन्स एक ही बिल में, अरे आया ना, बिल नंबर वही होगा, gst वही होगा, कुछ याद करो, सप्लायर का GST, delivery date, place of supply, blah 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 blah. समझ में आया क्या? पर दो मशीन से बात मत कर, बात मत कर बिल्कुल ठीक है, दो दो मशीन से। अब मेरा आपसे सवाल ये है, एक स्टॉक में पड़ी है और एक जो है बेची गई है। मुझे अप्रैल वन का बीस तारीख को नेट टैक्स पेबल निकालना है। बीस क्यों ला-, कहां से आई है बीस? ट्वेंटी, ट्वेंटी कहां से आई? ट्वेंटी आपको याद होगा टैक्स मंथली देना पड़ता है और मंथ की ड्यू डेट होती है अगले महीने की बीस तारीख, तो मुझे अप्रैल का असेसमेंट करना पड़ेगा। टैक्स तो असेस कर लिया, अब मुझे कैलकुलेशन करना पड़ेगा। गवर्नमेंट ने बीस दिन ग्रेस पीरियड दिया मुझे, मतलब क्या ट्वेंटी ऑफ मई, असेसमेंट मई का चल रहा है या अप्रैल का? अप्रैल का। ओके, अप्रैल का आउटपुट टैक्स, आई रिपीट क्या आउटपुट टैक्स, सीजीएसटी एसजीएसटी कितना है मेरा? सेवन पॉइंट टू सीआर, सेवन पॉइंट टू सीआर। अरे भाई समझे क्या, सेवन पॉइंट टू सीआर, सेवन पॉइंट टू सीआर, ठीक है। अब ये जो है लेस क्या आईटीसी लूंगा उस मंथ में जो खरीदा, आईटीसी में एक मशीन का लो या दोनों का लो, Who are in favour of sir दोनों का लो, आईटीसी पूरा नाइन सीआर लो, पूरा नाइन सीआर लो। और कोई कह रहा है कि नहीं सर नाइन मतलब दो मशीन्स का, सीजीएसटी नाइन, एसजीएसटी नाइन, और नहीं रुक जा रुक जा, अभी नहीं नहीं यहां चलो सेवन पॉइंट टू, नहीं नहीं पहले सवाल वो नहीं है, सवाल ये है कि एक ही मशीन बेची तो एक का लेना कि पूरा लेना, एक का लेना कि पूरा लेना, पूरा लेना। यस बेटा, सारे स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर को हम पुनः मैं पूछना चाहता हूं कि क्या हम वन टू वन लगाए या पूरा क्रेडिट ले? भाई साहब इमेजिन करो, कुछ स्टेट के फाइनेंस मिनिस्टर कह रहे हो कि नहीं सर वन टू वन मतलब जो बेचा उसका ही क्रेडिट। समझ में आया क्या? जो बेचा उसका ही क्रेडिट, जो नहीं बेचा वो स्टॉक में तो उसका क्रेडिट अभी नहीं, उसका क्रेडिट बाद में जब बेचा जाएगा। इन शॉर्ट अभी हमने एक मशीन बेची ना, तो एक मशीन का प्रोपोर्शनेट क्रेडिट कितना होता है? फोर पॉइंट फाइव, फोर पॉइंट फाइव, उतना ही मिलेगा। नहीं नहीं समझ लो ये स्टेट की ये लॉबी ये बोल रही है, और ये एक स्टेट की लॉबी ये बोल रही है कि सर पूरा दो, ये स्टेट की लॉबी बोल रही है नहीं उतना ही दो, उतना ही दो जितना है। अब भाई साहब हम ये स्टेट की लॉबी पे आते हैं, ये जो बोल रही है कि नहीं सर वन टू वन लगाओ, क्या लगाओ? वन टू वन मतलब जो बेचा उसका ही क्रेडिट। अब फिर मेरे सामने प्रैक्टिकल डिफिकल्टी क्या है, क्रेडिट तो देना है, अब ये बेचेगा एक छह महीने बाद, तब तक हमें फिर ट्रेस करना पड़ेगा, बैलेंस रखना पड़ेगा। अरे आया ना, अब मैं जो कहने जा रहा हूं सोच समझकर यहां पे डिसीजंस यूनानिमस चाहिए मुझे। ठीक है मैं आपकी बात मान लेता हूं, और हम gst लॉ जब बनाएंगे तो gst लॉ बनाते वक्त वन टू वन पे चलेंगे। अगर ऐसा कर लिया हमने, ओके, तो हमारे सामने आने वाले प्रैक्टिकल इश्यूज क्या, प्रैक्टिकल इश्यूज क्या, सुनो। पहला तो वो स्टॉक तुमको हर महीने में मैच करके देना पड़ेगा कि ये छह महीने पहले मशीन खरीदी थी, ये सात महीने पहले खरीदी थी, ये आठ महीने पहले खरीदी थी, फिर उसमें FIFO method, first in first out, उसकी क्रेडिट। अरे समझ में आया क्या? और भाई साहब ये समझ लो एक ही मशीन में बिजनेस करना है, करता है ठीक है, किराना शॉप ले लो भाई साहब। अब इमेजिन करो क्या, किराना शॉप, किराना शॉप बालाजी ट्रेडर्स। <laughs> अरे समझ आया क्या? अब उसके यहां पे कम से कम पांच सौ आइटम्स है और एक चॉकलेट के दस वैरायटीज है।
इमेजिन करो जो लॉबी मुझे कह रही है कि वन टू वन लगाओ, ये मशीन के लिए तो ठीक लगता है, पर वो किराना शॉप वाला क्या करेगा, वो वन टू वन कैसे करेगा? ओके, यानी वो पता है कितने आईटीसी लेजर मेंटेन करेगा। सिर्फ चॉकलेट के देखो, एक रुपए वाली चॉकलेट, तीन रुपए वाली चॉकलेट, पांच रुपए वाली, दस, पचास, पांच सौ, उसके सबके आईटीसी लेजर अलग, एक रुपए वाली अलग। ये तो सिर्फ चॉकलेट हुआ, पांच सौ आइटम्स है। और समझ इमेजिन करो, और उसमें भी स्टॉक बचेगा, समझ में आ रहा है, उसमें भी क्या स्टॉक बचेगा। फिर उस इतनी सारी बल्क चॉकलेट खरीदी, उसमें से इस महीने में सिर्फ पचास चॉकलेट गई, फिर बाकी बाकी है, फिर बाकी वो तीन महीने बाद गई, फिर उसका स्टॉक तब मैच करके दो। कुछ समझ पा रहे हैं क्या? वो बिजनेसमैन बोलेगा ये रहा तुम्हारा gst, रख बाजू में। समझ में आया क्या? भाई साहब मैं बिजनेस करने बैठा हूं, तेरा लॉ फॉलो करने नहीं बैठा। समझ में आया क्या? हम पब्लिक है, बिजनेस करने दो, पैसा कमाने बैठे हैं। और ये क्या लगा के रखा, अगर वन टू वन कहोगे तो वन टू वन में इमेजिन करना कस्टमर बैठा है, ओके मैं एक चॉकलेट बेचा, रुक जा लेजर में एंट्री करता हूं, एक रुपए वाली चॉकलेट गई, वो कस्टमर का भैया वो चॉकलेट, रुक जा दूसरी चॉकलेट गई। समझ, हाँ वो बिजनेस तो छोड़ दे, लेजर ही बनाता बैठेगा, मैच ही करते बैठेगा क्रेडिट के स्टॉक। अरे हाँ या ना, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। एंड चलो चलो एक इमेजिन कर लेते हैं ये लॉबी के लिए जिन्होंने बोल दिया कि वन टू वन लगाओ। ओके नहीं बोला होगा, एग्जाम्पल ले रहे, एग्जाम्पल है। ओके भाई साहब आप गुड्स को मैच कर दोगे, what about input service? Input service के भी क्रेडिट्स मिलते हैं। अब तुमने यहां पे एडवर्टाइजमेंट सर्विस ली पूरे बिजनेस की, वो कैसे एलोकेट करोगे? ऑडिटिंग सर्विस ली, अकाउंटिंग सर्विस ली, इंटरनेट सर्विस, इंटरनेट में इतना प्रोटोकॉल ये चॉकलेट में गया, उतना प्रोटोकॉल वो चॉकलेट में गया, अरे कैसे फिक्स करोगे? प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। इनपुट सर्विस के भी क्रेडिट है आपको। सो इन शॉर्ट मैं सभी स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर से यह पूछना चाहता हूं विथ यूनानिमस रिजोल्यूशन, क्या हम वन टू वन रखे या ऑल बेसिस पे चले?
ऑल बेसिस पे। तो यहाँ आईटीसी लेते वक्त हम वन टू वन नहीं जाएँगे, तो लॉ बनेगा okay one to one correlation is not necessary. मतलब क्या? मतलब यहाँ पे आपको जहाँ तक देखा जाए, क्या दोनों मशीन स्टॉक भी रहा होगा तो रहने दो स्टॉक, पर जिस मंथ में जितना माल खरीदा उतना पूरा क्रेडिट। एक बार बोलो, जिस मंथ में जितना गुड्स खरीदा उतना पूरा क्रेडिट, फिर वो स्टॉक में बचे या ना बचे। ये समझ में आया? ठीक है, तो चलो मेरा आउटपुट टैक्स कम है, 7.2 ही है, ज्यादा होता तो भी मैं क्रेडिट पूरा 9 करोड़ तक ले सकता, पूरा क्रेडिट 9 करोड़ तक ले सकता हूं। ये समझा है नहीं समझा? तो अभी मेरा आउटपुट टैक्स 7.2 है, इसलिए मैं उतना ही यूज करूँगा, बाकी का कैरी फॉरवर्ड करूँगा, पर क्रेडिट तो ले लूँगा। किसी को कोई डाउट? ऑनलाइन किसी को कोई डाउट? अच्छे से समझ में आया? किराना शॉप वाले को इनवॉइस जनरेट करना पड़ता है क्या? Yes, legally yes, legally yes, I repeat, क्या? लीगली यस। ठीक है, तो जहाँ तक देखा जाए तो नाउ यहाँ पे हम क्रेडिट कितना यूज करेंगे? 7.2, 7.2, और पेएबल क्या आएगा? पेएबल नील आएगा, और carry forward, ITC carry forward 1.8 CR, 1.8 CR, perfect. Next month में क्या बन जाएगा वो? Opening balance. देखो क्या हो जाता है, कुछ स्टूडेंट्स शायद नहीं मान सकते जो वन टू वन में बोला, लेकिन आप सिर्फ इंडिविजुअल मत देखो, आप पूरे इंडिया की पॉलिसी देखो। हमें ब्रॉड सेंस में देखना है। आज वो हार्डवेयर शॉप वाला, उसके पास क्या वो छोटे एक भाई नेल्स है, खिले है, छोटा खिला बड़ा खिला बड़ा खिला, ऐसा थोड़ी वो रिकॉर्ड मेंटेन करते बैठे। वन टू वन उसके लिए पॉसिबल नहीं है। समझ में आया क्या? और मेन इंपॉर्टेंट सर्विस का कैसे लोगे फिर, वो तो मेन चैलेंज है आपके सामने फिर। तो ये हो गया। इन शॉर्ट एक लाइन में फिर से पूछना चाहता हूँ, अगर मैंने कोई गुड्स परचेस किए, सर्विस परचेस की और गुड्स स्टॉक में हो गए, तो भी मैं सेम मंथ में क्रेडिट यूज कर सकता हूँ क्या for payment of my output tax? क्या मैं पूरा क्रेडिट ले सकता हूँ क्या? समझ में आया ना? चलिए अब नेक्स्ट थोड़ा आपका और अवेयरनेस बढ़ाता हूँ और इनसाइट बढ़ाता हूँ। समझ लो एक इलेक्ट्रॉनिक शॉप है, जस्ट मिनट, हाँ समझ लो एक इलेक्ट्रॉनिक शॉप है, उन्होंने अब ये बात समझ तो जाएगी, पचाने के लिए कुछ स्टूडेंट्स को टाइम लगेगा, ठीक है। तो यहां नहीं पची तो इनो लेना, लेकिन <laughs> जहां तक देखा जाए इन सिंपल वर्ड, मैं कंटिन्यूअस इसको रिवाइज करूंगा और नो डाउट डेफिनेटली ये कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छे से डाइजेस्ट हो जाएगा। अब यहां पे देखिए इलेक्ट्रॉनिक शॉप है, पूरे मंथ के ट्रांजैक्शन लेते हैं। आई रिपीट द वर्ड, क्या पूरे मंथ के। अभी हम एक एक ले रहे थे, स्टॉक ले रहे थे, अब पूरा मंथ का अवेयरनेस बढ़ाते हैं। रेफ्रिजरेटर खरीदा इस मंथ में, क्वांटिटी है 50, आर मतलब रेफ्रिजरेटर, वैल्यू है 1 लाख, 1 लाख के 50 क्वांटिटी खरीदे, ऐसा कौन सा मिलता है सर, एग्जाम्पल है। ओके, 1 लाख वैल्यू है, 50 क्वांटिटी खरीदी, जिसके ऊपर gst 18% से दिया परचेस करते वक्त, और परचेस करते वक्त एटी परसेंट, एटीन परसेंट से gst दिया। ओके, अब सेकंड मैंने इस मंथ में खरीदा वॉशिंग मशीन, वॉशिंग मशीन मैंने हंड्रेड क्वांटिटी खरीदी, ओके, जिसकी वैल्यू 80,000, gst 12% से लग के आया। अलग अलग गुड्स पे अलग अलग एचएसएन हो सकते हैं, अलग अलग एचएसएन के अलग अलग रेट्स हो सकते हैं। एचएसएन याद आ रहा है आपको? अलग अलग रेट होते, हार्मोनाइज सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर। तो 9600। ओके, टीवी खरीदा 70 क्वांटिटी, 2 लैक्स, 28% का gst लग के आया, समझ में आया? फिर अदर इलेक्ट्रॉनिक्स खरीदे, 5% का gst लग के आया, केबल वायर वगैरह, समझ में आया क्या? और उसकी क्वांटिटी 150। ये मैंने इस मंथ में फटाफट स्टॉक बुला लिया, अपने शॉप में सजा के रख दिया। अब मैंने रेफ्रिजरेटर की 50 क्वांटिटी खरीदी, 50 के 50 इसी मंथ में बेच दी, ठीक है, इसी मंथ में बेच दी, और मैंने 1 लाख में खरीदी थी और मैंने इसको बेचा 2 लैक्स में। कितने में बेचा? 2 लैक्स में। उस पे पर gst निकाला, बिल बन गया। अच्छा मुझे बताओ, gst का टैक्स असेस कब करना पड़ता है? इनवॉइस पे। पे कब करना पड़ता है? मंथली। इनवॉइस पे असेस कर लिया, ट्रांजैक्शन बेस्ड असेसमेंट हो गया, अरे है ना। पे कब करेंगे? मंथली। नेट लायबिलिटी हम मंथली निकालेंगे, ठीक है। उसके बाद में वॉशिंग मशीन की 100 क्वांटिटी खरीदी थी, जिसमें से 50 स्टॉक में है और 50 बेच दी, बेची 1 लाख में, gst 12% 12,000।
उसके बाद में टेलीविजन की 70 क्वांटिटी खरीदी, उसमें से 20 बेच दिया, बाकी स्टॉक में है। और अदर का हमने कुछ क्वांटिटी बेचा, कुछ स्टॉक में है, 2 लैक्स, रेट 5%। मुझे ये बताओ, चलिए एक कॉन्सेप्ट तो मैंने आपको समझाया कि स्टॉक का होगा तो भी क्रेडिट ले लो, वन टू वन नहीं लगेगा। अब मैं आपको एक कॉन्सेप्ट और समझाता हूं, क्या हम एक गुड्स के क्रेडिट दूसरे गुड्स के पेमेंट के लिए ले सकते हैं कि नहीं ले सकते? क्यों? एग्जाम्पल की तौर पे देखो, अगर लो कैलकुलेटर से भी लो, लो कैलकुलेटर लो सभी, जो ऑनलाइन स्टूडेंट कनेक्टेड है वो भी लो कैलकुलेटर, ठीक है। मुझे बताओ रेफ्रिजरेटर पे आउटपुट टैक्स कितना है? 36, ठीक है। उस, उसका क्रेडिट मेरे पास कितना है? तो 18, उसका क्रेडिट मेरे पास कितना है? 18,000। तो मेरा पेबल आ रहा है रेफ्रिजरेटर पे 18,000 पेबल आ रहा है, ठीक है। चलो इसको सिर्फ इतना ध्यान में रखना, पेबल आ रहा है। दूसरा मेरे पास वॉशिंग मशीन का पेबल कितना आ रहा है? बारह हजार, बारह हजार आ रहा है ना। और वॉशिंग मशीन का क्रेडिट कितना है मेरे पास? 9,600, यहां पे भी पेबल आ रहा है। तीसरा टीवी का, टीवी का आउटपुट टैक्स कितना है? 14,000, अरे है ना। और उसका क्रेडिट कितना है? 56,000, यहां एक्सेस क्रेडिट है। तो क्या टीवी की क्रेडिट में जो इनके पेमेंट आ रहे थे, किसके पेमेंट आ रहे थे? रेफ्रिजरेटर वॉशिंग मशीन के, क्या उसमें यूज कर सकता हूं क्या? यस यस यस। एक मिनट एक मिनट। पहला आपका क्वेश्चन होगा सर रेट्स अलग अलग है, ठीक है। दूसरा सर प्रोडक्ट अलग अलग है। नाउ सभी सुनो, मैं आपको कह दूं, जब ये यहां पॉलिसी बनाई तो उन्होंने ये one to one not applicable, ये प्रिंसिपल इतना ब्रॉड सेंस में फॉलो किया कि आपको ऐसा प्रोडक्ट वाइज भी वन टू वन नहीं लगाना है, रेट वाइज भी वन टू वन नहीं लगाना है। समझ में आया क्या? वो होता है पूरे मंथ का इतना क्रेडिट। समझ में आ रहा है? आई रिपीट द वर्ड, क्या कहा मैंने? पूरे मंथ का इतना क्रेडिट। बताओ पूरे मंथ का हमारा क्रेडिट कितना आता है? ओके, पूरे मंथ का कितना क्रेडिट आता है? 18,000, 9,600, 56,000 एंड 15,000। ये समझ में आया क्या? 98,600, ये पूरे मंथ का ITC for the month of April, and पूरे मंथ का आउटपुट टैक्स, पूरे मंथ का आउटपुट टैक्स कितना आता है? 72,000। तो output tax minus ITC on 20th of next month, that's all.
ये समझा नहीं, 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 मन नहीं मान रहा है वो बात अलग, उसको मैं मनवा लूंगा। पहले इतना बोलो समझा कि नहीं समझा। ऑनलाइन ये बताओ, मन नहीं मान रहा बात में, पहले बताओ, अ, मुझे ये बताओ कॉन्सेप्ट का मैकेनिज्म समझा क्या? ऑनलाइन जो कनेक्टेड है। In short, okay, in short under ITC approach, मैं सभी स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर से कहना चाहता हूं कि ये जो हमने डिसीजन लिया कि हम वन टू वन कोरिलेशन नहीं लगाएंगे, क्या ये कुछ लिमिट रखना है या हमको ओवरऑल करना है? ओवरऑल करना है, मंथली बेसिस पे करना है, ठीक है। फिर रेट, फिर प्रोडक्ट कोई भी हो इन द बिजनेस, प्रोडक्ट कोई भी हो इन द बिजनेस, सर्विस कोई भी हो in the business, purchase in the business, rate कुछ भी हो in the business, against output tax credit is available, ठीक है। तो वन टू वन कोरिलेशन, इसलिए जब भी हम प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे तो प्रॉब्लम सॉल्व करते वक्त ये नहीं देखेंगे कि ये सी gst इसका है, ये सी एस gst इसका है, हमें बस पूरे मंथ का टोटल सी gst, समझा क्या, पूरे मंथ का टोटल एस gst और आउटपुट में टोटल सी gst और total S GST and use the credit. ये प्रॉब्लम सॉल्व करते वक्त आपको पूरा ध्यान देना है। ये समझा है नहीं समझा? चलिए अब कुछ स्टूडेंट्स जो इससे हो सकता है सेटिस्फाइड नहीं है कि नहीं ना सर ये रेट्स अलग अलग है। देखो एक बात कहूँ क्या, जो भी सप्लायर ने इनको माल बेचा होगा, किसको, इलेक्ट्रॉनिक शॉप को, ठीक है, उस सप्लायर से गवर्नमेंट ने कलेक्ट कर लिया है भाई टैक्स, ठीक है। ये बताओ इन सारे सप्लायर से गवर्नमेंट ने कितना टैक्स कर, कलेक्ट कर लिया है? 98,600। गवर्नमेंट के अकाउंट में 98,600 आ गया है। गवर्नमेंट कहती है हमारे पास इतना पैसा आ गया है, बस इतना आप यूज करो, इससे ज्यादा यूज नहीं कर सकते, समझ, क्योंकि आपके सप्लायर ने भेज दिया है, आप अभी भी बिजनेस चेन में हो, बर्डन आपके ऊपर नहीं आना चाहिए, entire burden should be pass on. तो हम ऐसे केस में यहाँ पे वन टू वन नहीं लगा सकते। और भाई साहब ये वन टू वन लगा भी दिए ना तो गवर्नमेंट का पास इतना स्टाफ ही नहीं है कि चेक करे, इतने ऑफिसर है पूरे पूना में, 4 डिपार्टमेंट है gst के। ओके, वन टू वन जाए ना तो पता चलेगा कि पूरे महीने भर में ये सिर्फ 10 लोगों को चेक कर पाएंगे। इतने बिजनेस में 10 लोग मतलब लक्ष्मी रोड की 10 शॉप। समझा या नहीं समझा? सबको चेक करना पॉसिबल नहीं। इसमें गवर्नमेंट का क्या नुकसान है? गवर्नमेंट के पास कितना आया? 98,600। बात खत्म कर यार, इतना क्रेडिट तू ले लेना, हमें तो आके प्रूव कर कि इतना, इससे ज्यादा तूने क्रेडिट नहीं लिया है।
समझ में आया क्या? इसमें तू जो है इनपुट का भी ले ले, इनपुट सर्विस को की तो वो भी ले ले। I hope you understood. Last I want to conclude, एक बार कन्विंस हो जाओ। For taking credit one to one is not applicable. Credit calculation product wise हो गए या मंथली बेसिस पे हो गए? मंथली बेसिस पे हो गए। क्या सारे परचेसेस उसमें आ जाएगी? सारे, अ, सेल्स उसके आउटपुट में आ जाएंगे? यस। और हम जो भी क्रेडिट यूटिलाइजेशन करेंगे वो हम टोटल बेसिस पे करेंगे। ये समझ में आया कि हम टोटल बेसिस। यहां तक सभी को क्लियर? लास्ट एक पॉलिसी आज की डिसाइड करना चाहूंगा आपके साथ। ओके, मंथली बेसिस पे, ये यहां तक सबको समझ में आया? मंथली बेसिस पे ही होगा टोटल सब। मैकेनिज्म तो बच्चे को समझ में आ जाएगा, जो बोल रहा है नहीं समझा उसका मन नहीं मान रहा होगा, तो आप मन को मना लो। नहीं तनिषा, आपका मन नहीं मान रहा है, ठीक है, तो मन को मना लो। रीजन ये है, इसमें क्या है यार, कौन सा मैंने दूसरी भाषा में बोल दिया? Total output tax minus total ITC. Okay, अब मन को मनाना पड़ेगा। नहीं, वो no cross credit in ITC, तुम आगे क्यों बढ़ गए जब मैंने पढ़ाया नहीं तो आपको पढ़ाया क्या मैंने no cross credit in ITC under GST, under GST? Okay, मैंने कहा आपको 60% भी समझा तो मोर देन इनफ। कल हम जब रिवाइज करेंगे तो और अच्छे से इसको कवर करेंगे। नाउ आपका कॉस्टिंग हुआ है, यस और नो? एक और इंपॉर्टेंट पॉलिसी आज डिसाइड करके जाते हैं, एक इंपॉर्टेंट पॉलिसी आज डिसाइड करके जाते हैं। नहीं, रिपीट तो कल होगा आप। ओके, आप थोड़ा सोचो इसके ऊपर। झूठ बोलता है तो एक सवाल है कि सर बिजनेसमैन कोई अपने पर्सनल पर्पस के लिए खरीद लेगा, झूठ बोल देगा बिजनेस के लिए। फ्रॉड करना पाप नहीं है, पकड़े जाना पाप। अगर पकड़ के गए तो तो क्यों, फिर तो पूरी बारात आएगी। भाई वो एग्जाम्पल भूल गए क्या? नहीं ना? हाँ, ओके, नहीं हुआ होगा कॉस्टिंग तो भी चलेगा, कॉमन सेंस लगाना, ठीक है। नाउ एक बिजनेसमैन है, समझ लो मैन्युफैक्चरर, बिजनेसमैन है मैन्युफैक्चरर, और एक थोड़ा ये भी समझ लो, थोड़ा बड़ा सोचो, मैन्युफैक्चरर को वन टू वन कैसे लगाओगे? मैन्युफैक्चरर तो रॉ मटेरियल खरीदता है और वो फिनिश गुड्स में कंज्यूम कर लेता है, यूज, उसको वन टू वन कैसे लगाओगे यार? वो तो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। समझ में आया क्या? ठीक है, ओके। अब देखिए यहां पे इसने इस मंथ में बहुत सारे इनपुट्स खरीदे, बहुत सारी इनपुट सर्विस खरीदी, ठीक है। इनपुट्स के आईटीसी मिलेंगे और फिनिश प्रोडक्ट बना रहा है, इनपुट्स के आईटीसी मिलेंगे, इसमें तो कोई डाउट नहीं। इनपुट सर्विस के आईटीसी मिलेंगे, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। अब मैं लाना चाहूंगा capital goods, machineries and that use in the business, जो आप असेट का पार्ट क्रिएट कर रहे हो। मशीन खरीदी उसने यहां पे टेन सीआर की, पर जिसने मशीन बनाई होगी उसके लिए तो फिनिश गुड्स है, जिसने मशीन बनाई होगी उसके लिए तो क्या फिनिश गुड्स है। मेरे लिए कैमरा असेट है, पर कैनन वाले के लिए असेट नहीं है, उसका तो इन्वेंट्री है। मेरे लिए फर्नीचर असेट है, और जिसने बेचा उसके लिए तो इन्वेंटरी है, हाँ या ना? उसने तो gst लगा के दिया होगा, तो अगर वैल्यू उसकी दस करोड़ है तो इसके ऊपर समझ लो gst लग के आया होगा यहां पे ट्वेल्व परसेंट से, यानी वन पॉइंट टू सीआर। सवाल यह है, और मेरे आउटपुट पे भी gst लगने वाला है, ठीक है। सवाल यह है, इनपुट का तो क्रेडिट मैं ले लूंगा without one to one, input service का क्रेडिट ले लूंगा विदाउट वन टू वन। क्या कैपिटल गुड्स जो मेरी बैलेंस शीट में मैं रिकॉर्ड करूंगा और असेट में रिकॉर्ड करूंगा, हर असेट इमूवेबल नहीं होती है, असेट मूवेबल भी होती है, जिसको gst में खरीदी है, अरे है ना। तो अब असेट में मैं क्या करूं, दो चीजें हो सकती है। असेट में मैं इसको टेन करोड़ से रिकॉर्ड कर सकता हूं और gst का क्रेडिट ले सकता हूं, या मैं इस पे इलेवन पॉइंट टू सीआर से रिकॉर्ड करूंगा विथ gst. तो अब हमारी पॉलिसी है कि क्या हमने अगर कोई कैपिटल गुड्स खरीदे होंगे जिसकी लाइफ मोर देन वन ईयर है, क्या उसके भी क्रेडिट्स मिल, मिल देने चाहिए कि नहीं देने चाहिए, जो कैपिटल गुड्स बिजनेस के लिए यूज किया जा रहा है, जो कैपिटल गुड्स बिजनेस के लिए यूज किया जा रहा है।
Who are in favor of no sir, no we should not give. हाँ नहीं, माइक देना, मैं जा-, जानना चाहूंगा रीजन। ओके, और जो हाँ बोल रहा है उसके भी रीजन जानना चाहूंगा।
सर वो रिफंडेबल टैक्सेस है, मतलब रिफंड होंगे वो एसेट की कॉस्ट।
नहीं नहीं, रिफंड का छोड़ दे, रिफंड, रिफंड की क्रेडिट के रिफंड मिलते नहीं, क्रेडिट अलाउ हो गए या नहीं हो गए। ए, और ए, अच्छा अब बात निकली है तो पता नहीं आप कितना कोरिलेट कर पाओगे। बंदे ने क्या बोला कि सर वो आपका बोलना है सर उसका क्रेडिट देने के बजाय उसका रिफंड दे दो, ऐसा नहीं नहीं नहीं, वो जाने दे, पहला तो डिसाइड कर, असेट का रिकॉर्डिंग बाद में करेंगे बैलेंस शीट में, पहले तो बता क्रेडिट दे कि नहीं दे, उसके बेस पे मेरी रिकॉर्डिंग होगी असेट पे। हाँ देने चाहिए। कौन ये फेयर में नहीं, नहीं मिलना चाहिए? माइक देना, क्या प्रॉब्लम आ रहा है
हेलो सर, क्रेडिट नहीं देना चाहिए क्योंकि वो एंड कंज्यूमर है और एंड कंज्यूमर पे बोन आता है,
का? क्यों एंड कंज्यूमर कर रहे हो? वो तो, वो भी तो बी टू बी है, बिजनेस कर रहा है।
लेकिन वो यूज कर रहा है उसको प्रोडक्शन के लिए, तो वो कंज्यूम कर रहा है एसेट।
इसका मतलब एंड कंज्यूमर है तो इसकी डेप्रिसिएशन कॉस्ट का benefit profit and loss account के डेबिट साइड में नहीं मिलना चाहिए। फिर मेरा क्वेश्चन समझे क्या आप? अगर आपका कहना है कि he is end consumer, why you are, uh, debiting depreciation on profit and loss account?
मशीन यूज हो रही है क्योंकि
Why? But it's, uh, not for business.
बिजनेस के लिए यूज हो रही है, लेकिन वो
Business के लिए यूज हो रही है पक्का?
हाँ।
अरे आया ना। या in, uh, costing you should not amortize the cost of depreciation और asset value in your cost sheet. आपको पता है आपने कभी कॉस्ट शीट से प्राइस फिक्स किया कॉस्टिंग में? कॉस्ट शीट बनाई होगी, प्राइसेस फिक्स की होगी, तो प्राइस फिक्स करते हो आप, आप अमोर्टाइज कॉस्ट लेते हो उसकी? लेते हैं। प्राइस फिक्स करते, प्राइस फिक्स करते वक्त कॉस्ट शीट में, अरे आया ना, फैक्ट्री ओवरहेड में डेप्रिसिएशन या अमोर्टाइजेशन कॉस्ट लेते हो आप? अरे यस और नो। तो मेरा ये कहना है, पहली बात तो ओके, जब तुम gst इतना बढ़िया सिस्टम ला रहे हो जिसमें कैस्केडिंग इफेक्ट खत्म कर रहे हो यार, इसमें अगर मैं कोई कैपिटल असेट यहां पे खरीदूं, बिजनेस के लिए खरीदूं, और समझ लो इसका क्रेडिट नहीं दिया गया, अगर इसका क्रेडिट नहीं दिया गया तो वो कॉस्ट में अमोर्टाइज कॉस्ट में ऐड हो जाएगा, और अमोर्टाइज कॉस्ट में ऐड हो गया तो वो प्राइस में ऐड हो जाएगा, और अगर वो प्राइस में ऐड हो गया तो उसमें डबल टैक्सेशन हो जाएंगे।
First of all, we are not the ultimate consumer, we are claiming the expenses as a business expenses. Yes, I hope you understood. तो ऐसे केस में इसके ऊपर कम से कम 3 महीना डिस्कशन चला कि कैपिटल गुड्स के क्रेडिट देने चाहिए क्या। ये रियल डिस्कशन हुआ था, देने चाहिए क्या। कुछ स्टेट का कहना था, बिल्कुल ऐसा ही कहना था कि नहीं। और पुरानी जब पॉलिसी देखे, ओके, वो तो बाद में एक्साइज में दे दिया था उन्होंने क्रेडिट और सर्विस टैक्स में भी दिया था, पर हम नाइंटीज में जाए तो तब नहीं दिए थे कैपिटल गुड्स के क्रेडिट, 12 साल नहीं दिए। रतन टाटा जी ने और कुछ इंडस्ट्रीज ने कहा कि आप कर क्या रहे हो, ओके, कैपिटल गुड्स हेवी, हमारी कैपिटल ओरिएंटेड इंडस्ट्री है, हेवी इन्वेस्टमेंट है कैपिटल में, करोड़ों में, कभी-कभी तो फैक्ट्री सेटअप करने में 500 करोड़ लग जाते हैं, 600 करोड़ लग जाते हैं, उसके ऊपर अगर टैक्स लग के आ रहा है और वो भी बिजनेस के लिए, कोई हमें बेनिफिट आप नहीं दे रहे हो, तो it's leads to cascading effect. You are dominating the business, you are also dominating the okay develop to use develop technology. अरे आया ना। और ज-, एक चीज समझो आप, ध्यान से सुनो, जहाँ क्रेडिट नहीं फिर वहाँ ब्लैक मार्केटिंग, फिर गवर्नमेंट को फेस करना पड़ेगा ब्लैक मार्केटिंग। अब ये समझा नहीं समझा? फिर क्या बिलिंग में एडजस्टमेंट, अरे मशीन 50 करोड़ की नहीं, बिल 40 का बना, बिल 30 का बना, बाकी कैश देता हूँ। फिर उसको कैश देने के लिए ये भी कैश जनरेट करेगा। हम चाहते हैं gst में कि सारे ट्रांजैक्शन ट्रांसपेरेंट हो, लोग खुद होके ट्रांसपेरेंट ट्रांजैक्शन बनाए, बिलिंग यहाँ पे सभी रिकॉर्ड्स हो, और अगर इसके क्रेडिट जो बिजनेस में यूज किया गया नहीं दिए गए तो हम अनड्यू हार्डशिप तो करेंगे ही, कैस्केडिंग इफेक्ट आएगा ही, साथ साथ में हम ब्लैक मार्केटिंग को भी प्रमोट कर देंगे, और वो भी हाई वैल्यू गुड्स के लिए। सो मैं सभी स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर को यहाँ पूछना चाहूँगा कि हमने क्या प्रिंसिपल यूज करने चाहिए, यस और no, in the interest of public, in the interest of business, in the interest of industry. Credit देना चाहिए या नहीं देना चाहिए? I need unanimous resolution. Credit देना चाहिए हमने भाई। ओके, अब कोई माने ना माने, यूनानिमस रिजोल्यूशन यानी वोटिंग मिल गई मुझे। ओके, मुझे 2/3 वोटिंग चाहिए, मिल गई। फिर अब 1/3 माने या ना माने, अरे आया ना, तो हम कैपिटल गुड्स के भी क्रेडिट अलाउ करेंगे। हाँ, अब वो क्रेडिट कैसे होगा, यूज कैसे होगा, हम देखेंगे tomorrow sharp at 8 o'clock. Tomorrow's lecture is very very important. सभी बंधनों को तोड़ के आना है। तो बाय बोलो बच्चों।
आपके ऑर्डर आईडी डाल दो, मेरी टीम कनेक्टेड है। बाय बेटा, बाय। <laughs> जो ऑनलाइन कनेक्टेड है, बाय बेटा, राधे राधे, बाय बाय।
ऊपर की चेन है मैन्युफैक्चरिंग वगैरह, उसमें ब्लैक का ट्रांजेक्शन नहीं होंगे ज़्यादा, मतलब, अ, सिर्फ इनवॉइस पे परचेज सेल करेंगे।
हाँ, बी टू बी में नहीं होंगे, मोस्टली नहीं होंगे।
तो उसको ऐसे भी कर सकते हैं कि अगर वो इनवॉइस दिखाएंगे तो उसको उनको इनकम टैक्स भी भरना पड़ेगा ना, वो
हाँ, फिर वो देख, फिर तो बाकी चीजों को ध्यान में रखते हुए उसको छुपाना है तो छुपा सकता है, छुपा सकता है, बाकी चीजों को ध्यान में रखते हुए। एक मिनट, gst की टोटल बुक्स कितनी है पहले सेशन में मैंने बता दिया था। सेशन नंबर 1 देखो। नहीं, आप ऑर्डर आईडी डाल दो, अभी ऑर्डर आईडी डाल दो। अभी ट्रिमेंडस प्रेशर है बेटा, बट, uh, हम प्रॉपरली अरेंज कर रहे हैं, क्योंकि अराउंड आपको बता दूं 6300 एडमिशन CA Inter का फर्स्ट दिसंबर बैच का है, तो सबके एक्टिवेशंस वगैरह यहाँ ट्रिमेंडस प्रेशर है। Okay, but I strongly suggest you and request you, please आप ऑर्डर आईडी डाल दो, मेरी टीम कोऑर्डिनेट करेगी और मैं ऐप पे नहीं चालू होगा जब तक सबका सॉल्व ना हो जाए। बस नोट्स भेज दी है कुरियर वालों से, और मैंने बाय एयर भेजी है। I don't know कि डिलीवर्ड क्यों नहीं हुई अभी तक कुरियर वालों से, but yes we will keep a track on that. Hand written notes भेजता हूँ, भेजता हूँ हैंड रिटन नोट्स आज भेजता हूँ।
एक्चुअली मेरे पापा ऑडिटर है और वो मीन्स उन्होंने हंड्रेड फिफ्टीन बी एस सी ऑप्ट किया था टैक्स भरने के, मीन्स टैक्स के लिए। तो वो ये पूछ रहे थे कि वो जो आई टी आर है वो ओल्ड रिजिम में भर सकते हैं क्या?
इनकम टैक्स का
हाँ, इनकम टैक्स।
मेरे को भी नहीं पता इनकम टैक्स, मेरे को gst का अलावा नहीं पता कुछ। <laughs> ठीक है, हाँ।
अवेलेबल है।
नहीं नहीं,
एडमिशन रिलेटेड बात।
नीचे आ जाना 5 मिनट अभी। हम्म, आ रहा हूँ मैं, 2 मिनट था मतलब।
बेनिफिट्स कल लिखवाता हूँ ना भाई, सब करूंगा।
कैरी फॉरवर्ड करते हैं तो उसमें अगर gst रिफंड के मिल जाएगा।
नहीं, रिफंड नहीं देती गवर्नमेंट। एक बार पैसा गवर्नमेंट के जेब में आता है, गवर्नमेंट वापस नहीं करती,
बिजनेस सीजनल हो या फिर अगले साल बंद होने वाला हो तो फिर वो पैसा गवर्नमेंट के पास है।
तभी नहीं मिलता है। नहीं, आइदर तुम यूज करो, आइदर तुम यूज करो या फिर वो गया प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को डेबिट मार दो। और ख्याल रहे, क्रेडिट देना गवर्नमेंट की जिम्मेदारी नहीं है, गवर्नमेंट की फैसिलिटी है, ठीक है। पहले तो देती भी नहीं थी, इसलिए गवर्नमेंट आया हुआ पैसा वापस नहीं करेगी, ठीक है।
मल्टीपल स्टेजेस पे टैक्स भर रहे थे ना वो रिटेलर होलसेलर, सर वो गवर्नमेंट को जा रहे हैं, लेकिन बर्डन तो इन्हों-, इसने बियर किया ना कंज्यूमर ने। तो सर वो जो 19,000 मिल रहे वो डिस्ट्रीब्यूट होंगे क्या फिर?
हाँ, नहीं, कंज्यूमर, कंज्यूमर बेयर करेगा
सर कंज्यूमर जो है वो 19,000 रिटेलर को देगा लास्ट में, 19,000।
नहीं, हाँ रिटेलर को देगा,
हाँ तो सर उसमें से 4,000 तो रिटेलर ने पे किया
वो तो ऑलरेडी पे कर दिए ना उन लोगों ने।
सर, फिर वो बचे हुए 15,000 ये चेन में डिस्ट्रीब्यूट होंगे क्या?
नहीं, वो डिस्ट्रीब्यूट हो चुके हैं, अब अल्टीमेट कंज्यूमर कलेक्ट हुए लास्ट में, वो तो ऑलरेडी पे हो चुके हैं ना, नहीं तो उनका तो गड़बड़ हो जाएगा, उनका तो मंथली टैक्स है। तो तू ये प्रोस्पेक्ट से सोच रहा है कि कलेक्ट करके देंगे, नहीं, वो दे दी दिए है, वो दे दिए है, वो अब कलेक्ट करना है, ठीक है।
रिसिप्ट गुम गई है, मैंने ऑफिस में कहा डुप्लीकेट देने के लिए तो दे नहीं रहे।
नीचे ऑफिस में जाओ, मैं आता हूँ।
सर मैं एक्चुअली एडमिशन फेस टू फेस किया, अभी ऑनलाइन कन्वर्ट करना चाहती हूँ सर। मेरी एडमिशन फेस टू फेस किसी और को ट्रांसफर कर सकती हूँ?
नहीं
Actually
नहीं, शिफ्ट नहीं होगी, शिफ्ट नहीं होगी।
actually today is my last day, can I get your autograph?
ओहो, क्यों जा रही तू?
My sister's marriage is there sir, I can't attend.
okay,
I am just giving one.
अच्छा, बाकी gst अभी तक समझ में आया अच्छे से?
हाँ
क्या नाम है?
सर।
बंद करून यूट्यूब आणि वो सॉफ्टवेयर।
सर का भी बहुत अच्छा
ऑल द बेस्ट बेटा, अच्छे से करा।
sir.
हाँ, स्पीड इज ओके या फिर स्लो चल रहा है क्या?
Sir, one thing I want to recommend is use some English numbers more, sir, because I can't understand English.
अच्छा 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 अच्छा, हाँ हाँ, okay okay, but speed is okay.
I am South Indian. Yeah, yeah, sir.
क्यों सब क्यों नहीं किए उसके पीछे रीजन?
इसका तो मैं कल बताऊंगा, एक्साइज अल्कोहल, अल्कोहल का और पेट्रोल डीजल का। यहाँ ती प्रॉपर्टी के लिए स्टेट गवर्नमेंट नहीं मानी क्योंकि वो इमूवेबल है, और क्योंकि वो इमूवेबल है प्रॉपर्टी टैक्स, और gst गुड्स पे आता है, गुड्स शुड बी मूवेबल, इसलिए वो सबसे वो अभी इंडिविजुअल स्टेट वाले ही लगाते हैं इसलिए हाँ, इलेक्ट्रिसिटी भी नहीं है, वो स्टेट वाले ही लगाते हैं।
किसके अंडर लगता है ये? स्टेट वाले लगाते हैं इसलिए नहीं आया। और ये ये दोनों स्टेट वाले लगाते हैं इसलिए नहीं आया, और ये तीनों आप सर।
बताओ क्या
और एक्साइज ड्यूटी, एक्साइज।
हम्म, प्रोडक्शन पर टैक्स, एक्साइज मतलब एक्साइज है ना, टैक्स ऑन प्रोडक्शन। बंद करून टाक ना यूट्यूब आणि ते।
Thank you sir.
All the best, अच्छे से बेटा।